हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NCERT सार संग्रह महेश कुमार बड़वाल जी के बुक से संविधान के भाग दो की। दोस्तों ये बुक है NCERT सार संग्रह सामान्य अध्ययन का, जो कि महेश कुमार बड़वाल जी के द्वारा लिखा गया है और इस बुक के माध्यम से आज हम संविधान के भाग सेकंड को यहाँ कवर करने वाले हैं। यदि आपने इससे पहले का पार्ट, पार्ट वन नहीं देखा है तो आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए आने वाली सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, चाहे वे रेलवे के एग्जाम हो, एसएससी के या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम। जहां संविधान एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है दोस्तों, वहां आपको ये बुक अवश्य पढ़कर जाना चाहिए, क्योंकि इस बुक में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ साथ प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चनों को भी यहाँ पर दिया गया है। वीडियो यदि आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। केंद्र व राज्य में संबंध। क्वेश्चन नंबर एक, भारत की संघीय शासन प्रणाली किस देश के संविधान से प्रेरित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये एग्जाम में बार बार रिपीट होता है, तो याद रखिएगा भारत की संघीय शासन प्रणाली कनाडा के देश के संविधान से प्रेरित है। किस सूची के विषयों पर केंद्र व राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती हैं? सही आंसर है समवर्ती सूची के विषय पर। केंद्र राज्य संबंध किस अनुसूची में है? क्वेश्चन है केंद्र राज्य संबंध किस अनुसूची में है? तो यह है सातवीं अनुसूची में। केंद्र राज्य संबंध पर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में राज मन्नार समिति का गठन किस राज्य के द्वारा किया गया था? सही आंसर है तमिलनाडु के द्वारा। देखिए संघ सूची में किए गए संशोधनों के बारे में यहाँ पर दिया गया है, तो पॉइंट वाइज पॉइंट हम देखेंगे। पहला पॉइंट देखिए, छठे संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन द्वारा प्रविष्ट संख्या बानवे का जोड़ी गई। इसका विषय है समाचार पत्रों से भिन्न वस्तुओं के अंतर राजकीय क्रम या विक्रय पर कर। अगला है सातवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा प्रविष्ट संख्या तैंतीस का लोप किया गया। इसका विषय है केंद्र के उद्देश्यों के लिए संपत्ति का अधिग्रहण। इसे संघ सूची से हटाकर समवर्ती सूची में शामिल किया गया है।
नेक्स्ट पॉइंट है, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा प्रविष्ट टू का जोड़ी गई, इसका संबंध किसी राज्य में केंद्र के सशस्त्र सशस्त्र बलों की नियुक्ति से है। अगला है छियालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयासी द्वारा प्रविष्टि संख्या 92 खा जोड़ी गई, इसका संबंध अंतरराज्यीय व्यापार या वाणिज्य के दौरान होने वाले माल के पारेषण पर कर से है। नेक्स्ट है अठासीवां संविधान संशोधन 2003 द्वारा प्रविष्टि संख्या 92 गा जोड़ी गई, जिसका संबंध सेवा कर यानी कि सर्विस टैक्स से था। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रीय परिषदों का सृजन किसके माध्यम से किया जाता है? राइट आंसर है संसदीय कानून द्वारा। अंतर्राज्यीय परिषद का उपबंध किस अनुच्छेद में किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यहां से इस अंतर्राज्यीय परिषद का उपबंध का अनुच्छेद एग्जाम में पूछा जाता है। इसका अनुच्छेद है अनुच्छेद दो सौ तिरसठ। रेडियो या दूरदर्शनों के विज्ञापन पर कर कौन लगाता है? तो याद रखिएगा, रेडियो या दूरदर्शनों के विज्ञापन पर राज्य सरकार कर लगाती है। देखिए एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आया, क्या कह रहा है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास राज्य सूची के विषयों के संबंध में संसद की विधायी शक्तियों से संबंधित है। कौन सा? अनुच्छेद दो सौ उनचास। केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? सही आंसर है अनुच्छेद दो सौ बयालीस, सॉरी दो सौ पैंतालीस तथा दो सौ छियालीस में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ द्वारा कौन सा कर लगाया या वसूल, वसूला जाता है तथा संघ द्वारा राज्यों में बांटा जाता है? तो यह है कृषि आय के अतिरिक्त आय पर कर। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा, सरकारी आयोग का गठन कब किया गया था? तो ध्यान रखिएगा, सरकारी आयोग का गठन मार्च उन्नीस सौ तिरासी में किया गया। देखिए नेक्स्ट स्लाइड में यहाँ पर संघीय कर संघ सूची प्रविष्टि 82 से 92 ए के बारे में बताया गया है। एक एक करके देखेंगे हम। तो देखिए पहला है आयकर, कृषि आय को छोड़कर, ठीक है। दूसरा है सीमा शुल्क, निर्यात शुल्क शुल्क सहित। तीसरा है तंबाकू और अन्य वस्तुओं पर उत्पाद शुल्क, जैसे कि अल्कोहलिक पेय पदार्थ, अफीम, गांजा, मादक औषधियां तथा मादक पदार्थों को छोड़कर। चौथा है निगम कर। इसके बाद पांचवा है व्यक्तियों तथा कंपनियों की संपत्तियों के पूंजी पर कर, कृषि भूमि को छोड़कर। छठवां है संपदा शुल्क, कृषि भूमि से भिन्न संपत्ति पर। सातवां है संपत्ति के उत्तराधिकार पर शुल्क, ठीक है, संपत्ति के उत्तराधिकार पर शुल्क, कृषि भूमि को छोड़कर।
आठवां है रेल, समुद्र या वायुमार्ग द्वारा ले जाने जान ले जाए जाने वाले वस्तुओं और यात्रियों पर सीमा कर तथा रेल भाड़ों और माल भाड़ों पर कर। नौ है दोस्तों स्टॉक एक्सचेंज तथा वायदा बाजार यानी कि फ्यूचर मार्केट्स के व्यवहारों पर स्टाम्प शुल्क से भिन्न कर। दसवां है स्टाम्प शुल्क। ग्यारहवां है समाचार पत्रों के क्रय विक्रय तथा उसमें प्रकाशित विज्ञापनों पर कर। बारहवां है समाचार पत्रों से भिन्न वस्तुओं के क्रय विक्रय पर कर। और तेरहवां है माल के पारेषण पर कर अंतर्राज्यीय व्यापार के दौरान। और लास्ट है सेवाओं पर कर। देखिए यहाँ पर एक लाइन लिखी हुई है, केंद्र सरकार जल विवादों के समाधान के लिए न्यायाधिकरण की स्थापना भी कर सकती है। अब हम बात करेंगे राज्य करों की, ठीक है, कौन कौन से राज्य कर हैं। राज्य सूची राज्य सूची प्रविष्टि 45 से तिरसठ के मध्य ये बतलाए गए हैं। तो पहला है भू राजस्व या लगान, दूसरा है कृषि आय पर कर, तीसरा है कृषि भूमि के उत्तराधिकारी पर कर, चौथा है कृषि भूमि पर संपदा शुल्क और पांचवा है भूमि और भवन पर कर, छठवां है दोस्तों खनिज अधिकारों पर कर। ठीक है, हम राज्य कर की बात कर रहे हैं जो कि राज्य सूची प्रविष्टि 45 से तिरसठ में बतलाए गए हैं। इसके बाद देखिए सातवां है शराब, अफीम, गांजा तथा अन्य मादक पदार्थों और औषधियों पर उत्पाद कर। आठवां है स्थानीय उपयोग तथा विक्रय के लिए वस्तुओं के प्रवेश कर यानी कि एंट्री टैक्स। नवा है विद्युत के उपभोग एवं बिक्री पर कर। दसवां है समाचार पत्रों से भिन्न वस्तुओं के क्रय विक्रय पर कर। ग्यारहवां है रेडियो या दूरदर्शन के विज्ञापन पर कर। बारहवां है सड़क तथा अंतर्देशीय अंतर्देशीय जलमार्ग द्वारा ले जाने ले जाए जाने वाले वस्तु या यात्रियों पर कर। तेरहवां है सड़कों पर प्रयुक्त वाहन कर। चौदहवां है जीव जंतुओं एवं नौकाओं पर कर। पंद्रहवां है पथ कर यानी कि टोल टैक्स या इसको हिंदी में कहेंगे हम राजमार्ग कर। सोलहवां है व्यापार, व्यवसाय तथा रोजगार पर कर। सत्रहवां है प्रति व्यक्ति कर। अठारहवें की बात करें तो विलासिताओं पर कर यानी कि मनोरंजन, जुआ तथा बोली लगाना इन पर कर। ठीक है, उन्नीसवां है स्टाम्प शुल्क संघ सूची में वर्णित दस्तावेजों से भिन्न दस्तावेजों पर। ठीक है, बीसवां है उपयुक्त विषयों में से किसी के संबंध में शुल्क, किंतु इसमें न्यायालय में ली जाने वाली शुल्क शामिल नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है संविधान के किस अनुच्छेद में प्रावधान किया गया कि विधि के प्राधिकार के बिना ना तो कोई कर लगाया जा सकता है और ना ही एकत्रित किया जा सकता है? तो ये बतलाया गया है अनुच्छेद दो सौ पैंसठ में। देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सरकारी आयोग का गठन संघ और राज्य के मध्य संबंधों की समीक्षा करने के लिए हुआ था, ठीक है। अंतर्राज्यीय अंतर्राज्यीय परिषद का गठन कब किया गया? इंपॉर्टेंट डेट है इंटर स्टेट काउंसिल, तो इसका गठन किया गया 18 मई 1990 को। कब? 18 मई 1990 को। केंद्र राज्य संबंधों का विशेष रूप से किस प्रसंग में म्युनिसिपल संबंध कहा गया है? तो ये वित्तीय मामलों में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में कहा गया है। देखिए एक फैक्ट यहाँ पर क्या कह रहा है, अनुच्छेद 312 के अंतर्गत राज्यसभा में उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित प्रस्ताव द्वारा संसद को किसी नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन का अधिकार दिया गया है। जल संबंधी विवादों का न्याय न्याय निर्णयन किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो ये आता है अनुच्छेद दो सौ बासठ के अंतर्गत। देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है, प्रधानमंत्री की अनुपस्थिति में प्रधानमंत्री की अनुपस्थिति में अंतर्राज्यीय परिषद की अध्यक्षता उसके द्वारा नियुक्त कैबिनेट स्तर के मंत्री द्वारा की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यह सुझाव किस समिति ने दिया था कि राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत राज्य मंत्रिपरिषद के पद धारित करने से संबंधित प्रावधान समाप्त कर दिए जाएं? तो ये दिया है दोस्तों राजमन्नार समिति ने। भारतीय संविधान में संघ और राज्य के प्रशासनिक संबंधों का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद 256 से लेकर दो के मध्य। अंतर्राज्यीय परिषद के गठन प्रावधान किस अनुच्छेद में वर्णित हैं? तो ये है अनुच्छेद दो में। किसमें? अनुच्छेद दो में। देखिए अनुच्छेद दो सौ बासठ के अंतर्गत प्रदत्त शक्तियों के प्रयोग से संसद द्वारा नदी बोर्ड अधिनियम 1956 तथा अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम 1956 को पारित किया गया, ठीक है। जल विवाद अधिनियम 1956 के अंतर्गत केंद्र सरकार ऐसे विवादों के समाधान के लिए न्यायाधिकरण की स्थापना भी कर सकता है। देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है, तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री विश्वनाथ प्रताप सिंह की अध्यक्षता में अंतर्राज्यीय परिषद की प्रथम बैठक 10 अक्टूबर 1990 को हुई थी। कब हुई थी? 10 अक्टूबर 1990 को। देखिए संघ राज्य संबंध भाग 12 से 11 से लेकर 12 अनुच्छेद 245 से लेकर दो सौ तिरानवे की हम बात करेंगे। तो देखिए इनको तीन भागों में यहाँ पर बांटा गया है। पहला है विधायी संबंध, दूसरा है प्रशासनिक संबंध और तीसरा है दोस्तों वित्तीय संबंध, ठीक है। देखिए इसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट अनुच्छेद दिए गए हैं, ठीक है।
अब ये यहाँ पर पेज बहुत ही ज़्यादा छोटा है, अगर हम इसको पढ़ेंगे तो आपको कुछ तो यहाँ दिखेगा, कुछ नजर ही नहीं आएगा, ठीक है। तो हम इसको अब एक एक करके बड़ा करके पढ़ते हैं, यानी कि जूम करके मैं आपको इन अनुच्छेदों के बारे में बतलाता हूँ। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे वित्तीय संबंध में कितने अनुच्छेद हैं, ठीक है, सॉरी विधायी संबंध में, सॉरी पहला है विधायी संबंध में किन किन अनुच्छेदों के बारे में बतलाया गया है। तो पहला देखिए अनुच्छेद 245, संसद और राज्य विधायिका द्वारा बनाए गए कानूनों का विस्तार के बारे में अनुच्छेद 245 में बतलाया गया है। अगला है अनुच्छेद 246, संसद और राज्य विधायकी द्वारा बनाए गए विशेष मामलों के कानून के बारे में अनुच्छेद 246 की में बतलाया गया है। इसके बाद है अनुच्छेद 247, कुछ निश्चित अतिरिक्त न्यायालयों के गठन हेतु संसद की शक्ति के बारे में अनुच्छेद 247 में बताया गया है, ठीक है, यानी कि व्याख्या की गई है। इसके बाद है अनुच्छेद दो सौ उनचास, संसद द्वारा राष्ट्र हित में राज्य सूची के किसी विषय पर विधान विधान के निर्माण हेतु राज्यसभा द्वारा पहल के उल्लेख का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद दो सौ उनचास में। इसके बाद है अनुच्छेद 250, आपातकाल के दौरान राज्य सूची के किसी विषय पर विधि निर्माण की संसद की शक्ति के बारे में अनुच्छेद 250 में बतलाया गया है। इसके बाद है अनुच्छेद दो सौ इक्यावन, अनुच्छेद दो सौ उनचास तथा अनुच्छेद 250 के अधीन संसद द्वारा संसद द्वारा निर्मित विधि के असंगत होने की स्थिति में राज्य विधि की वरीयता के बारे में वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद दो सौ बावन। देखिए, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए उनकी सहमति से विधि बनाने की संसद की शक्ति और उस विधि को किसी अन्य राज्य द्वारा अंगीकार किया जाना, ये बतलाया गया है अनुच्छेद दो सौ बावन में, 252 में। नेक्स्ट है अनुच्छेद दो सौ तिरपन, अंतर्राष्ट्रीय करारों को प्रभावी बनाने के लिए विधान विधान निर्मित करने की शक्ति के बारे में बताया गया है अनुच्छेद दो सौ तिरपन में। नेक्स्ट है अनुच्छेद दो सौ चौवन। देखिए अनुच्छेद दो सौ चौवन क्या कहता है, संसद द्वारा बनाई गई विधियों और राज्य विधानमंडल द्वारा बनाई गई विधियों में असंगति की स्थिति में संसद द्वारा बनाई गई बनाई गई विधि प्रभावी है, ठीक है, प्रभावी है, इसको बतलाया गया है अनुच्छेद दो सौ चौवन में। अगला है अनुच्छेद 255। देखिए क्या कह रहा है, सिफारिशों और पूर्व मंजूरी के बारे में अपेक्षाओं को केवल प्रक्रिया का विषय मानना और इस आधार पर उसे खारिज ना करना, ये बताया गया है अनुच्छेद 255 में। चलिए देखिए अब हम बात करेंगे प्रशासनिक संबंध में कौन-कौन से अनुच्छेद आते हैं, ठीक है, एक एक करके देखेंगे। देखिए सबसे पहले बात होगी अनुच्छेद 256 की। देखिए संसद द्वारा निर्मित विधि के अनुपालन को सुनिश्चित करने के लिए संघ द्वारा राज्यों को निर्देश दिया जाना राज्य और संघ की बाध्यता, ये बतलाया गया है अनुच्छेद 256 में, ठीक है।
अगला है अनुच्छेद दो सौ सत्तावन। देखिए क्या कह रहा है अनुच्छेद दो सौ सत्तावन, संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग के साथ साथ राष्ट्रीय अथवा स्मारक महत्व के संचार साधनों के निर्माण और संरक्षण के संदर्भ में संदर्भ में संघ का राज्य पर नियंत्रण। तो ये बताया गया है अनुच्छेद 257 में। किसमें? अनुच्छेद 257 में। अगला है अनुच्छेद 258। देखिए क्या कह रहा है दो सौ अंठावन, कुछ मामलों में संघ द्वारा राज्य को शक्ति प्रदान करने का संघ का अधिकार, यह बतलाया गया है अनुच्छेद 258 में। अगला है अनुच्छेद 258 का, देखिए राज्य द्वारा केंद्र को कार्य सौंपने की शक्ति के बारे में विवरण किया गया है अनुच्छेद 258 का में। नेक्स्ट है अनुच्छेद 260, भारत से बाहर के क्षेत्रों के संबंध में संघ के अधिकार के बारे में बतलाता है अनुच्छेद 260। ठीक है, इसके बाद है अनुच्छेद 261, सार्वजनिक कार्य अभिलेख और न्यायिकी कार्यवाही के बारे में वर्णन किया गया है अनुच्छेद 261 में। नेक्स्ट है अनुच्छेद दो सौ बासठ, देखिए क्या कहता है, अंतर्राज्यीय नदी जल विवादों के हल के लिए न्यायाधिकरण का गठन, ये बताया गया है अनुच्छेद दो सौ बासठ में। अगला है अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अंतर्राज्यीय परिषद का गठन के बारे में बतलाया गया है अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में। चलिए अब हम बात करेंगे वित्तीय संबंध में कौन कौन से अनुच्छेद आते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करेंगे अनुच्छेद दो सौ पैंसठ की। विधि के प्राधिकार के बिना करों का आरोपण नहीं, ठीक है, ये बताया गया है अनुच्छेद दो सौ पैंसठ में। अगला है अनुच्छेद दो सौ छियासठ, भारत और राज्यों की संचित निधियों और लोक लेखा के बारे में अनुच्छेद दो सौ छियासठ में वर्णन किया गया है। इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, भारत की आकस्मिक निधि का वर्णन अनुच्छेद 267 में किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 268, 268 केंद्र द्वारा लगाए गए परंतु राज्यों द्वारा एकत्रित एवं विनियोजित करों को अनुच्छेद 268 में बतलाया गया है। अगला है अनुच्छेद 270, संघ द्वारा लगाए गए और संग्रहित किंतु संघ राज्य के बीच वितरित किए जाने वाले कर, ये बताए गए हैं अनुच्छेद 270 के अंतर्गत। इसके बाद है अनुच्छेद 271, कुछ निश्चित चुंगी व कर पर केंद्र द्वारा लगाया गया अतिरिक्त प्रभार, इसका वर्णन मिलता है अनुच्छेद 271 में। अगला है अनुच्छेद दो सौ चौहत्तर, क्या बताया गया है, राज्यों के हितों से संबंधित कराधान वाले विधेयकों के संदर्भ में राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति आवश्यक है, ये बताया गया है अनुच्छेद दो सौ चौहत्तर में। अगला है अनुच्छेद 275, कुछ राज्यों को संघ से अनुदान के बारे में बतलाया गया है, यानी कि वर्णन किया गया है अनुच्छेद 275 में। नेक्स्ट है अनुच्छेद 276, व्यवसाय, व्यापार एवं रोजगार पर कर के बारे में अनुच्छेद 276 में बतलाया गया है।
अगला दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद 280, ठीक है। राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक पांचवें वर्ष की समाप्ति पर वित्त आयोग का गठन, यानी कि वित्त आयोग का गठन का संबंध किससे है? अनुच्छेद 280 से। नेक्स्ट है 281, वित्त आयोग की सिफारिश को संसद के समक्ष रखा जाना, ये बताया गया है अनुच्छेद 281 में। देखिए अगला है अनुच्छेद 283, संचित निधि, आकस्मिकता निधि और लोक लेखा में जमा धनराशियों की अभिरक्षा के बारे में वर्णन करता है अनुच्छेद 283। कौन सा? अनुच्छेद 283। नेक्स्ट है अनुच्छेद 285, संघ की संपत्ति को राज्य के कराधान से छूट, ये वर्णन किया गया है अनुच्छेद 285 में। नेक्स्ट है अनुच्छेद 286, वस्तुओं की बिक्री पर कर के अधिरोपण के विषय में निर्बंधन को बतलाता है अनुच्छेद 286। देखिए अगला है 287, विद्युत पर करों से छूट, ये किस अनुच्छेद में बताई गई है? ये बताई गई है अनुच्छेद 287 में, ठीक है, 287 में। अगला है 288, पानी और बिजली के संबंध में राज्यों द्वारा कराधान से कुछ दशाओं में छूट, ये बतलाई गई है अनुच्छेद 288 में। अगला है अनुच्छेद 289, राज्यों की संपत्ति और आय को संघ के कराधान से छूट, ये बतलाई गए हैं अनुच्छेद 289 में। किसमें? अनुच्छेद 289 में। देखिए एक इंपॉर्टेंट लाइन नीचे लिखी है, क्या कह रहा है, इसको पढ़ लीजिए। केंद्र राज्य संबंधों में सुधार सुधार हेतु प्रशासनिक सुधार आयोग 1966, राजमन्नार समिति उन्नीस सौ उनहत्तर, आनंदपुर साहिब प्रस्ताव 1973, सरकारीय आयोग उन्नीस सौ तिरासी तथा पुंछी आयोग 2007 का गठन किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, आपात उपबंध। आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है, तो याद रखिएगा संसद के द्वारा। किसके द्वारा? संसद के द्वारा। किसने कहा था कि राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धो, धोखा है? तो ये कहा है हृदयनाथ कुंजरू ने। किसने? हृदयनाथ कुंजरू ने। राज्य में राष्ट्रपति शासन किसकी सलाह पर लागू किया जाता है? तो ध्यान रखिएगा राज्य में राष्ट्रपति शासन राज्यपाल की राज्यपाल की सलाह पर लागू किया जाता है। राष्ट्रपति शासन अधिकतम कितनी अवधि तक लगाया जा सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राष्ट्रपति शासन अधिकतम तीन वर्ष की अवधि तक लगाया जा सकता है। देखिए यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट स्लाइड आई है, स्लाइड में लिखा है अब तक की गई आपात उद्घोषणाएं, ठीक है। तो एक एक करके देखिएगा। देखिए अब तक अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग तीन बार किया गया, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग तीन बार किया गया। इन तीनों उद्घोषणाओं से संबंधित प्रमुख तथ्य इस प्रकार हैं। पहला देखिए, पहली बार 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को आपात की घोषणा की गई। इसका कारण था सितंबर उन्नीस सौ बासठ में चीन ने नेफा यानी कि north east frontier agency NEFA, ठीक है, क्षेत्र पर आक्रमण कर दिया था। इस क्षेत्र को अब अरुणाचल प्रदेश कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपातकाल की दूसरी उद्घोषणा। दिसंबर 1971 को पाकिस्तान द्वारा भारत के विरुद्ध अघोषित युद्ध छेड़ने के कारण की गई थी। यह उद्घोषणा मार्च 1977 तक लागू रही। तीसरा है आपात की तीसरी उद्घोषणा। देखिए, आपात की तीसरी उद्घोषणा आंतरिक अशांति के आधार पर 25 जून 1975 को की गई। यह उद्घोषणा 21 मार्च 1977 को वापस ले ली गई। देखिए, इंपॉर्टेंट फैक्ट आया यहाँ पर, क्या लिखा है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा युद्ध, बाह्य आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह सशस्त्र विद्रोह के आधार पर की जा सकती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि वह बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे? तो ये बतलाया गया है अनुच्छेद 355 में। किसमें? अनुच्छेद 355 में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? तो देखिए, राष्ट्रपति शासन ये संबंधित है अनुच्छेद 356 से। भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा अभी तक एक भी बार नहीं हुई है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, भारत में वित्तीय आपातकाल अब तक एक भी बार एक भी बार नहीं लगाया गया, आप ऐसा कह सकते हैं, ठीक है, फाइनेंशियल इमरजेंसी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति मूल अधिकारों यानी कि अनुच्छेद 20 से लेकर 21 के अतिरिक्त के कार्यान्वयन को किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थगित कर सकता है? तो ये कर सकता है अनुच्छेद 359 के अंतर्गत। संसद द्वारा आपातकाल की घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि के अंतराल में होना आवश्यक है? तो ये आवश्यक है एक माह के अंतराल में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम लागू किया गया पंजाब राज्य में। राष्ट्रपति आपातकाल में लोकसभा की अवधि आपातकाल की समाप्ति तक बढ़ाई जा सकती है, ठीक है, लेकिन एक समय में केवल एक वर्ष के लिए इसे बढ़ाया जा सकता है। देखिए यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट स्लाइड आई है, ठीक है, आपातकाल के प्रकार एवं प्रभाव, ठीक है। तो पहला है अनुच्छेद तीन सौ बावन, ये है आपका राष्ट्रीय आपात, ठीक है। दूसरा है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, ये है राज्य आपात। और तीसरा है दोस्तों अनुच्छेद 360 यानी कि वित्तीय आपात, ठीक है। अब हम इनको एक एक करके देखेंगे अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत क्या क्या आता है। देखिए अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपात है ये। देखिए राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान संघ और राज्य के मध्य शक्ति का विभाजन समाप्त हो जाता है, ठीक है, और संघ राज्य सूची के विषयों पर ही विधि का निर्माण कर सकती है। अगला है भारत की संघात्मक संघात्मक प्रणाली एकात्मक रूप में कार्य करने लगती है। कब? अनुच्छेद जब, अनुच्छेद तीन सौ बावन जब लगता है, यानी कि राष्ट्रीय आपात होता है जब। और अब तक राष्ट्रीय आपात यानी कि नेशनल इमरजेंसी का प्रयोग तीन बार किया जा चुका है। फिर है इसके बाद अनुच्छेद तीन सौ छप्पन यानी कि राज्य आपात। देखिए, राष्ट्रपति शासन में राज्य विधानसभाएं भंग कर दी जाती हैं और शक्तियों का विभाजन भी समाप्त हो जाता है। भारत की शासन प्रणाली एकात्मक स्वरूप ग्रहण कर लेती है। अब तक राष्ट्रपति शासन का प्रयोग 120 से अधिक बार किया जा चुका है। ठीक है, इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट अनुच्छेद 360 यानी कि वित्तीय आपात। देखिए, वित्तीय आपातकाल में संघ और राज्य के मध्य करों का विभाजन स्थापित कर दिया जाता है। ठीक है, संघ एवं राज्य के अधीन कार्यरत सभी व्यक्तियों के वेतन भत्तों में कटौती की जाती है। इसके अतिरिक्त उच्चतम न्यायालय व उच्च न्यायालय के न्यायाधीश भी शामिल हैं। और ध्यान रखिएगा, वित्तीय आपात का प्रयोग अब तक एक बार भी नहीं किया गया है। देखिए, यहाँ पर एक लास्ट में लाइन लिखी हुई इंपॉर्टेंट है, क्या कह रहा है? मूल संविधान में आपात की उद्घोषणा सशस्त्र सशस्त्र विद्रोह के स्थान पर आंतरिक अशांति का उल्लेख था। वित्त आयोग, देखिए वित्त आयोग की संरचना सबसे पहले देखेंगे। देखिए इसका अध्यक्ष कौन होता है? सार्वजनिक कार्यों का अनुभव रखने वाला व्यक्ति। ठीक है, सार्वजनिक कार्यों का अनुभव रखने वाला व्यक्ति वित्त आयोग का अध्यक्ष होता है। अब देखिए इसके सदस्यों को किस प्रकार बांटा गया है। पहले हैं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की योग्यता रखने वाला व्यक्ति, दूसरा है सरकार के वित्त एवं लेखाओं का ज्ञान रखने वाला व्यक्ति, और अगला सदस्य है वित्तीय एवं प्रशासनिक मामलों का अनुभव रखने वाला व्यक्ति, और चौथा है आर्थिक मामलों का विशेष विशेषज्ञ व्यक्ति। ठीक है, ये सभी सदस्य वित्त आयोग की संरचना संरचना के अंतर्गत आते हैं। अब हम देखिए वित्त आयोग से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को यहाँ पर देखेंगे एक एक करके। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों, वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों को संसद सदन के समक्ष कौन रखवाता है? तो ध्यान रखिएगा, भारत का राष्ट्रपति रखवाता है। कौन? भारत का राष्ट्रपति। मोस्ट इंपॉर्टेंट दो क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं। देखिए पहला, भारत में वित्त आयोग का गठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया? तो भारत में वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया गया। और अगला क्वेश्चन है, वित्त आयोग का कार्यकाल यानी कि टेन्योर कितना होता है? तो वित्त आयोग का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। कितना? पांच वर्ष का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त आयोग में अध्यक्ष के अतिरिक्त कुल कितने सदस्य होते हैं? तो अभी हमने पढ़े थे वहां चार तरह के सदस्य थे इसके। ठीक है, तो वित्त आयोग का अध्यक्ष के अतिरिक्त अध्यक्ष के अतिरिक्त चार अन्य सदस्य और होते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर भारत के वित्त आयोग की बात करते हैं तो सबसे पहले नाम आता है कि भारत के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो सबसे पहले आप याद रखेंगे उन्नीस सौ इक्यावन में इसका गठन किया गया और प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे केसी नियोगी। कौन थे? केसी नियोगी। इनका समय रहा उन्नीस सौ बावन से संतावन।
शुरू के चार आपको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि ये अवरोही या आरोही क्रम में लगाने को आ जाते हैं, समय से बढ़ते हुए क्रम में या घटते हुए, कि पहले कौन से थे, दूसरे कौन से थे, तीसरे चौथे, इस प्रकार चार तो आपको याद रखना ही है। दूसरे वित्त आयोग के अध्यक्ष 1956 में बने के संथानम, ठीक है। तीसरे बने 1960 में ए के चंद्रा और चौथे उन्नीस सौ चौंसठ में बने डॉक्टर पी वी राजमन्नार, ठीक है। ये चार तो आपको याद रखना ही है, क्रम से लगवाने को कभी-कभी एग्जाम में आ जाता है, ठीक है। पांचवें थे महावीर त्यागी 1968 में, छठे थे ब्रह्मानंद रेड्डी 1972 में, ठीक है। इसके बाद सातवें सातवें बने जे एम सेलेट, सातवें कौन थे? जे एम सेलेट उन्नीस सौ सतहत्तर। आठवां वित्त आयोग के अध्यक्ष थे वाई वी चौहान उन्नीस सौ बयासी में। नवे थे उन्नीस सौ सतासी में एन के पी साल्वे। दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे के सी पंत उन्नीस सौ बानवे में। ग्यारहवां वित्त आयोग के अध्यक्ष थे उन्नीस सौ अंठानवे में professor M A M Khusro. बारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे डॉक्टर सी रंगराजन, इनका नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बारहवें थे डॉक्टर सी रंगराजन 2002 में। तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे डॉक्टर विजय केलकर 2007 में और चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे डॉक्टर वाई वी रेड्डी 2013 में। और 2017 में अभी हैं आपके पंद्रहवें वित्त आयोग की बात कर रहे हैं हम, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह। कौन है? एन के सिंह। और इनका समय देखिए लिखा है 2020 से 21 और 2026 तक। भारत में केंद्र राज्य के मध्य वित्तीय संबंध किसकी संस्तुति से निर्धारित होते हैं? तो ये होते हैं वित्त आयोग की। वित्त आयोग का मुख्य कार्य केंद्रीय करों में राज्यों के भाग तथा केंद्र द्वारा राज्यों के लिए दी जाने वाली वित्तीय सहायता को निर्धारित करना है। केंद्र एवं राज्य के मध्य वित्तीय विवादों के समाधान किस संस्था के द्वारा होता है? तो ये होता है वित्त आयोग के द्वारा। किसके द्वारा? वित्त आयोग के द्वारा। केंद्र की समेकित निधि से राज्यों को राजस्व की सहायता हेतु अनुदान देने वाले सिद्धांतों की अनुशंसा कौन सा प्राधिकरण करता है? तो ये करता है आपका वित्त आयोग। सामान्य रूप से भारत में प्रति पांच वर्ष के बाद वित्त आयोग की नियुक्ति केंद्रीय अनुदान और संघ के राजस्व में राज्यों का अंश निर्धारित करने के लिए की जाती है, ठीक है। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। भारत में संचित निधि में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदान को कौन विनियमित करता है? तो ये करता है आपका वित्त आयोग, ठीक है। अब देखिए पंद्रहवें वित्त आयोग की बात करते हैं। पंद्रहवां वित्त आयोग यहाँ पर दिया गया है, इसकी संरचना बताई गई है। अध्यक्ष हैं दोस्तों इसके एन के सिंह, ठीक है। अब देखिए सदस्यों की बात करें 2017 से 18 तक शक्तिकांत दास इसके सदस्य रहे, ठीक है। डॉक्टर अनूप सिंह सदस्य हैं पूर्णकालिक, डॉक्टर अशोक लाहिड़ी ये भी सदस्य हैं, अल्पकालिक हैं ये, ठीक है। और डॉक्टर रमेश चंद्र सदस्य हैं पूर्णकालिक। सचिव हैं अरविंद मेहता, अजय नारायण झा इसके सदस्य हैं पूर्णकालिक, ठीक है।
देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर लिखिए, क्या कह रहा है, भारत में प्रथम वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया। कब? उन्नीस सौ इक्यावन में। और इसके अध्यक्ष थे, यानी कि पहले अध्यक्ष थे के सी नियोगी। क्या नाम था इनका? के सी नियोगी। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। नीति आयोग, देखिए नीति आयोग से पहले हम पढ़ेंगे योजना आयोग को, ठीक है। देखिए योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए एग्जाम में। तो योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 में की गई। क्वेश्चन है योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? याद रखिएगा योजना आयोग के अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री, और भारत के पहले प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, इसलिए योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। योजना आयोग की स्थापना संघीय मंत्रिपरिषद द्वारा एक विशेष प्रस्ताव पारित करके की गई थी, ठीक है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है नीति आयोग कौन सा निकाय है? तो ध्यान रखिएगा नीति आयोग गैर संवैधानिक निकाय है, और दोस्तों नीति आयोग को योजना आयोग के स्थान पर ही गठित किया गया है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन बन रहा है यहाँ पर, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कब किया गया? तो योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन किया गया 1 जनवरी 2015 को। कब? 1 जनवरी 2015 को। अब देखिए नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो नीति आयोग का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। अब देखिए नीति आयोग की संरचना के बारे में यहाँ पर बतलाया गया है। तो देखिए नीति आयोग का अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है गवर्निंग काउंसिल में सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और संघ राज्य क्षेत्रों के उपराज्यपाल इसमें शामिल होते हैं, यानी कि जिन केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभा है वहां के मुख्यमंत्री भी यहाँ शामिल हैं। विशेष आमंत्रित सदस्य विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञ प्रधानमंत्री द्वारा नामित किए जाते हैं ये, ठीक है। अगला है उपाध्यक्ष, प्रधानमंत्री द्वारा ही नियुक्त किया जाता है नीति आयोग का उपाध्यक्ष। सदस्य कैसे होते हैं? सदस्य होते हैं इसके ये पूर्णकालिक, ठीक है। अंशकालिक सदस्य देखिए, अंशकालिक सदस्य देखिए, अग्रणीय विश्वविद्यालय, शोध संस्थानों और अन्य सुसंगत संस्थानों से अधिकतम दो पदेन सदस्य अंशकालिक सदस्य श्रेणी के आधार पर होंगे इसमें, ठीक है। पदेन सदस्य देखिए, केंद्रीय मंत्री परिषद से अधिकतम चार सदस्य प्रधानमंत्री द्वारा नामित किए जाते हैं इसके अंतर्गत। नेक्स्ट है मुख्य कार्यकारी अधिकारी। तो देखिए भारत सरकार के सचिव स्तर का अधिकारी निश्चित कार्यकाल हेतु प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त किया जाता है। नेक्स्ट है सचिवालय, आवश्यकता के अनुसार इसकी स्थापना होगी, सचिवालय के बारे में यह बतलाया गया है। विशिष्ट मुद्दों और ऐसे आकस्मिक मामले जिनका संबंध एक से अधिक राज्यों या क्षेत्र से हो को देखने के लिए क्षेत्रीय परिषद, ये परिषद विशिष्ट कार्यकाल के लिए बनाई जाएंगी।
राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना हुई थी अगस्त उन्नीस सौ चौवन को। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता भारत का प्रधानमंत्री करता है। नीति आयोग के उपाध्यक्ष को भारत सरकार के वरीयता क्रम में कौन सा दर्जा दिया गया है? तो इसको भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री के समान दर्जा दिया गया है। अब देखिए, हम नीति आयोग की बात कर रहे हैं, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान, इसका हिंदी में ये मतलब है और इंग्लिश में कहते हैं national institute for transforming India, यानी कि नीति। ठीक है, इसका निर्माण कब हुआ? तो ध्यान रखिएगा, नीति आयोग का निर्माण एक जनवरी 2015 को हुआ। पूर्ववर्ती क्या था, यानी कि इसका पहले नाम क्या था, इसकी जगह क्या था? तो इसकी जगह पहले योजना आयोग था। ठीक है, योजना आयोग के स्थान पर ही नीति आयोग आया है। अधिकार क्षेत्र क्या है इसका? तो भारत सरकार है। मुख्यालय कहाँ है नीति आयोग का? तो नई दिल्ली में है। अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। उपाध्यक्ष कौन है? डॉक्टर राजीव कुमार। ठीक है, वेबसाइट क्या है इसकी? देखिए, इसकी वेबसाइट है NITI dot government G O V dot in. ठीक है, ये इसकी साइट है, वेबसाइट। क्वेश्चन है, नीति आयोग तथा राज्य सरकार के मध्य समन्वयकर्ता का कार्य कौन करता है? तो ये करता है राष्ट्रीय विकास परिषद। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग ने संघ का स्थान ले लिया और हमारा देश अनेक अर्थों में एकल प्रणाली की तरह कार्य कर रहा है, यह कथन किसका है? तो देखिए, यह कथन है के संथानमे द्वारा। ठीक है, के संथानमे का है ये कथन, ये लिखा हुआ है के संथानमे का कथन है ये। चलिए अब बात करेंगे निर्वाचन आयोग की। ठीक है, इलेक्शन कमीशन की। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल की मान्यता देने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो यह है चुनाव आयोग को। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि कितनी होती है? तो ये होती है छह वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी पहले हो। क्वेश्चन है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। देखिए, निर्वाचन से संबंधित ये अनुच्छेद यहाँ पर दिए गए हैं और उनके विषय वस्तु के बारे में बतलाया गया है। तो सबसे पहला अनुच्छेद है अनुच्छेद 324। क्या बतलाया गया इसके अंदर? चुनाव कार्य के अधीक्षण, निदेशन तथा नियंत्रण की शक्ति चुनाव आयोग में निहित है, ये बताया गया है अनुच्छेद 24 में। ठीक है, अगला है अनुच्छेद 325। चुनाव प्रक्रिया में शामिल होने के लिए कोई व्यक्ति धर्म, नस्ल, जाति अथवा लिंग के आधार पर अयोग्य नहीं होगा अथवा इन्हीं आधारों पर शामिल होने का दावा नहीं कर सकता है, ये बतलाया गया है अनुच्छेद 325 के अंतर्गत।
अगला है अनुच्छेद 326, लोकसभा अथवा विधानसभा के चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर संपन्न होंगे, ये बात कही गई है अनुच्छेद 326 के अंतर्गत। अगला है अनुच्छेद 327, विधानमंडलों के चुनाव के संबंध में उपबंध उपबंध करने की शक्ति संसद को है, ये ये व्याख्या की गई है अनुच्छेद 327 में। 328 क्या कहता है? राज्य विधायकी का संबंध राज्यों के अंदर चुनाव के संबंध में प्रावधान बनाने की शक्ति से है। तीन सौ उनतीस क्या कहता है अनुच्छेद? चुनाव संबंधी विषयों में न्यायालयों के हस्तक्षेप पर रोक लगाना, ये बतलाया गया है अनुच्छेद तीन सौ उनतीस के अंतर्गत। अगला है अनुच्छेद तीन सौ उनतीस का प्रधानमंत्री तथा लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव के संबंध में विशेष प्रावधान के बारे में बताया गया है अनुच्छेद तीन सौ उनतीस में। अगला क्वेश्चन है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? राइट आंसर है राष्ट्रपति के द्वारा। आंतरिक दलीय लोकतंत्र का उपयोग कहाँ होता है? तो देखिए, दल के अतिरिक्त चुनाव हेतु जो दल के पदाधिकारियों के चयन हेतु समय समय पर होता है। ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के निर्वाचन आयोग का प्रावधान किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिर से सुन लीजिए, किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के निर्वाचन आयोग का प्रावधान किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद 324 के अंतर्गत। मुख्य चुनाव आयुक्त को किस प्रकार उसके पद से हटाया जा सकता है? तो देखिए, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा दो बटे तीन बहुमत से प्रमाणित कदाचार के आधार पर मुख्य चुनाव आयुक्त को उसके पद से हटाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा संचालित किया जाता है? तो राष्ट्रपति का चुनाव भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा संचालित किया जाता है। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर आ रहा है, देखिए, इकसठवां संविधान संशोधन 1989 के अंतर्गत मतदान की न्यूनतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। कितनी? 21 से घटाकर 18। सांसदों की अयोग्यता संबंधी विवाद पर कौन निर्णय देता है? तो निर्वाचन आयोग के परामर्श से राष्ट्रपति सांसदों की अयोग्यता संबंधी विवाद पर निर्णय देता है। संसद द्वारा किस व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार दिया जाता है? तो न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति को, ठीक है। भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार किस प्रकार का है? तो यह है विधिक अधिकार। कैसा है? विधिक अधिकार। राजनीतिक दलों को सर्वप्रथम संवैधानिक मान्यता किस वर्ष प्रदान की गई? सही आंसर है उन्नीस सौ पिचासी में। आनुपातिक प्रतिनिधित्व का आवश्यकता किस देश में नहीं होती है? तो याद रखिएगा, जहां द्विदलीय प्रणाली प्रचलित हो।
दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध किससे है? तो लोकसभा के चुनाव के सरकारी निधियन से संबंधित है दिनेश गोस्वामी समिति। किसी भी राजनीतिक दल को मुख्य विपक्षी दल की मान्यता प्राप्त करने हेतु उसके पास सदन के कम से कम 10 प्रतिशत सदस्य होना चाहिए, ठीक है। निर्वाचन आयोग को किस वर्ष तीन सदस्यीय आयोग बनाया गया? तो ध्यान रखिएगा, निर्वाचन आयोग को 1989 एवं 1993 में तीन सदस्यीय आयोग बनाया गया। दल बदल निरोधक अधिनियम कब पारित हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दल बदल निरोधक अधिनियम 15 फरवरी उन्नीस को पारित हुआ था। कब? 15 फरवरी उन्नीस को। अब देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट है, क्या कह रहा है, निर्वाचन प्रक्रिया का आरंभ राष्ट्रपति द्वारा जारी की गई अधिसूचना से होता है, ठीक है। इलेक्शन प्रोसेस कैसे शुरू होता है? राष्ट्रपति द्वारा जारी अधिसूचना से। यह अधिसूचना जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा 14 के अंतर्गत जारी की जाती है। देखिए इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ लिखी है, क्या कह रहा है, संसद तथा राज्य विधानमंडलों के चुनाव का संचालन निर्वाचन आयोग द्वारा किया जाता है। प्रमुख आयोग। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार किसे इस आयोग का अध्यक्ष बनाया जा सकता है? सही आंसर है भारत के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश को। भारत में सर्वप्रथम लोक सेवा आयोग की स्थापना किस अधिनियम के द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के द्वारा। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करता है। भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस और भारतीय पुलिस सेवा यानी कि आईपीएस को समाप्त करने की सिफारिश किस आयोग ने की थी? तो ये की थी राजमन्नार आयोग ने। संघ लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो संघ लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष थी रोज मिलियन बैथ्यू। क्या नाम था उनका? रोज मिलियन बैथ्यू। मानव अधिकार आयोग किस प्रकार की संस्था है? तो याद रखिएगा मानव अधिकार आयोग एक गैर संवैधानिक संस्था है। देखिए दोस्तों यहाँ पर एक स्लाइड आई है जिसमें राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की संरचना के बारे में बताया गया है। तो देखिए इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? उच्चतम न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या उच्चतम न्यायालय का सेवानिवृत्त न्यायाधीश। सदस्य देखिए तीन सदस्य हैं इसके। पहला है उच्चतम न्यायालय का कार्यरत व सेवानिवृत्त न्यायाधीश, दूसरा है उच्च न्यायालय का कार्यरत व सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश, और तीसरे हैं मानव अधिकार से संबंधित कार्य अनुभव अथवा विशेष जानकारी वाले दो व्यक्ति।
पादेन सदस्य देखिए कौन होते हैं इसके, तो पादेन सदस्य पहले हैं राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष, दूसरे हैं राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष, तीसरे हैं राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष, चौथे हैं राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष, पांचवें हैं पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष, छठे हैं विकलांग व्यक्तियों के लिए मुख्य आयुक्त और सातवें हैं राष्ट्रीय बाल अधिकार सुरक्षा आयोग के मुख्य आयुक्त। देखिए यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट स्लाइड आई है भारत के प्रथम लोकपाल की नियुक्ति के बारे में। तो देखिए 23 मार्च 2019 को राष्ट्रपति द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश, जिनका नाम था पिनाकी चंद्र घोष, अधिकतर आपको बुकों में पीसी पीसी घोष भी नाम मिला मिलेगा इनका। इनका पूरा नाम है पिनाकी चंद्र घोष को भारत का प्रथम लोकपाल नियुक्त किया गया। इनका चयन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली एक चयन समिति द्वारा किया गया था, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई, लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन तथा प्रख्यात न्यायविद मुकुल रोहतगी शामिल थे। देखिए अध्यक्ष कौन थे इसके? पिनाकी चंद्र घोष। न्यायविद सदस्य जस्टिस दिलीप बी भोसले, प्रदीप कुमार मोहंती, अभिलाषा कुमारी और अजय कुमार त्रिपाठी। गैर न्यायवादी न्यायविद सदस्य कौन थे? अर्चना रामसुंदर, दिनेश कुमार जैन, महेंद्र सिंह, इंद्रजीत प्रसाद गौतम। राजनीतिक व अपराधियों की साठगांठ की जांच करने वाली समिति कौन सी है? तो यह है बोहरा समिति। क्या नाम है इसका? बोहरा समिति। भारत में लोकपाल एवं लोकायुक्त की स्थापना का सुझाव किसने दिया था? तो ये दिया प्रशासनिक सुधार आयोग ने। संसद में प्रथम लोकपाल विधेयक किस वर्ष प्रस्तुत किया गया था? तो ये किया गया 1968 में। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, संचित निधि को समेकित निधि के नाम से भी जाना जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाया जा सकता है? तो देखिए संविधान के अनुच्छेद 317 के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाया जा सकता है। किसी राज्य का लोक आयुक्त अपने प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है तो ये करता है राज्यपाल को। राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के व्यय किस निधि पर भारित होते हैं? तो ये होते हैं राज्य की संचित निधि पर। देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है, लोक सेवा आयोग में एक अध्यक्ष के अतिरिक्त दस अन्य सदस्य होते हैं। वर्ष 1926 में ली आयोग की अनुशंसा पर सर्वप्रथम लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी। ध्यान रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट है। ली आयोग की अनुशंसा पर सर्वप्रथम लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई। देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ पर क्या लिखा है, लोकपाल लोकपाल संस्था में अध्यक्ष के अतिरिक्त आठ अन्य सदस्यों की नियुक्ति होती है, जिनका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। कितना? पांच वर्ष का। राजभाषा, ऑफिशियल लैंग्वेज।
देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 344 के अंतर्गत प्रथम राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्रथम राजभाषा गठन आयोग का गठन हुआ था 1955 में और इसकी अध्यक्षता की थी बीजी खैर ने। ठीक है, किसने? बीजी खैर ने। आठवीं अनुसूची में वर्ष 2003 में चार भाषाएं किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गईं जिससे उनकी संख्या बढ़कर 22 हो गई? तो ये संविधान संशोधन था 92वां, ठीक है, बयानवेवा बानवेवा संविधान संशोधन। देखिए यहाँ पर दोस्तों संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भाषाओं के बारे में बताया गया है कौन कौन सी हैं। तो पहली है असमिया, बांग्ला, गुजराती, हिंदी, कक्कड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, डोंगरी, बोडो, मैथिली और संथाली। ध्यान रखिएगा यहाँ पर कहीं भी अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश का वर्णन नहीं किया गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। संविधान के किस अनुच्छेद में प्रत्येक राज्य में भाषीय अल्पसंख्यक वर्ग के बच्चों को उनकी मातृभाषा में प्राथमिक स्तर पर शिक्षा उपलब्ध कराने की अनुशंसा की गई है? तो ये बतलाया गया है अनुच्छेद 350 का में। मैथिली भाषा को आठवीं अनुसूची के अंतर्गत किस वर्ष शामिल किया गया? सही आंसर है 2003 में, वर्ष 2003 में। इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ बानवे में संविधान की आठवीं अनुसूची में तीन भाषाएं जोड़ी गई। आप इसको ऐसे याद कर लीजिए, नमक, ठीक है, नमक, देखिए ना से नेपाली, का से कोंकणी और मा से मणिपुरी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। उत्तराखंड की, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तराखंड की द्वितीय राजभाषा संस्कृत है, ठीक है, फैक्ट बताया गया यहाँ पर। राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ तिरुपति आंध्र प्रदेश में है। देखिए स्लाइड आई है, अब तक छह भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त हो चुका है। पहली है तमिल, इसकी घोषणा की गई 2004 में। दूसरी है तेलुगु, घोषणा हुई 2008 में। फिर है मलयालम, घोषणा हुई 2013 में। फिर संस्कृत 2005 में, कन्नड़ 2008 में और उड़िया 2006 में, ठीक है। छह भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त हो चुका है, ठीक है। आप ऐसे भी देख सकते हैं, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, ऐसे भी याद कर सकते हैं सन बाई सन, ठीक है ना। चलिए इंपॉर्टेंट स्लाइड आई है, राजभाषा से संबंधित अनुच्छेद। तो पहला अनुच्छेद है 343, संघ की राजभाषा का वर्णन किया गया है अनुच्छेद 343 में। इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के लिए, पूछा जाता है ये। राजभाषा पर संसदीय आयोग व समिति का गठन के बारे में बतलाया गया है अनुच्छेद 344 में, ठीक है। अब बात करेंगे क्षेत्रीय भाषाओं के बारे में। देखिए स्लाइड आई है, अनुच्छेद 345 राज्य की भाषा अथवा राजभाषाओं के बारे में विवरण दिया गया है अनुच्छेद 345 में। इसके बाद है अनुच्छेद 346, एक राज्य से दूसरे राज्य अथवा राज्य से संघ के बीच संवाद के लिए राजभाषा का व्याख्या की गई है, यानी कि वर्णन किया गया है अनुच्छेद 346 में। अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस क्या बताता है? किसी राज्य की जनसंख्या के एक समूह द्वारा बोली जाने वाली भाषा में संबंधित प्रावधान के बारे में अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में बतलाया गया है। बात करेंगे, इंपॉर्टेंट स्लाइड है सर्वोच्च न्यायालय व उच्च न्यायालय की भाषा के बारे में। देखिए अनुच्छेद 348 में सर्वोच्च न्यायालय व उच्च न्यायालय में साथ ही अधिनियमों एवं विधेयकों में प्रयोग की जाने वाली भाषा के बारे में अनुच्छेद 348 में व्याख्या की गई है। और तीन सौ उनचास में क्या बताया गया? भाषा से संबंधित कुछ नियम अधिनियमित करने के लिए विशेष प्रक्रिया का वर्णन अनुच्छेद तीन सौ उनचास में किया गया है। विशेष विनिर्देश, देखिए अनुच्छेद 350 शिकायत निवारण के लिए प्रयुक्त भाषा के बारे में वर्णन किया गया है अनुच्छेद 350 में। इसके बाद है अनुच्छेद 350 ए, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षण के लिए सुविधाएं, ये बतलाई गई हैं अनुच्छेद 350 ए में। अनुच्छेद 350 बी, भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष पद अधिकारियों का वर्णन मिलता है अनुच्छेद 350 बी में। और लास्ट है तीन सौ इक्यावन, हिंदी भाषा के विकास के लिए विनिर्देश के बारे में वर्णन किया गया है अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में प्रथम राजभाषा संयुक्त समिति किसकी अध्यक्षता में गठित की गई? तो ये की गई पंडित गोविंद बल्लभ पंत की अध्यक्षता में। भारत की राजकीय भाषा संबंधी प्रावधान का संशोधन किस प्रकार हो सकता है? तो ये हो सकता है संसद में कम से कम दो बटे तीन बहुमत से। सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सिंधी भाषा जोड़ी गई, इक्कीसवां संविधान संशोधन था ये 1967 में। संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भाषाओं में से कौन सी दूसरी सर्वाधिक बोली बोली जाने वाली भाषा है? तो ये है आपकी बांग्ला। कौन सी भाषा है? बांग्ला। इंपॉर्टेंट है, ऐसे याद कर लीजिए एम बी डी एस, ठीक है। देखिए बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, बोडो, डोंगरी, डोंगरी, मैथिली, संथाली, चार राजभाषाओं को बानवेवें नाइन्टी टूवें संविधान संशोधन द्वारा 2003 में जोड़ा गया, ठीक है। एम बी डी एस और एक और मैंने बताया था आपको नमक, ठीक है, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। इस प्रकार आप सात भाषाओं को याद कर सकते हैं। पंचायती राज एवं नगर पालिका, पंचायत राज का का पंचायत राज किस सूची का विषय है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पंचायत राज किस सूची का विषय है? तो यह है राज्य सूची का विषय। संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायतों को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य किस अनुसूची में वर्णित हैं? तो यह है ग्यारहवीं अनुसूची में। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। पंचायत चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो पंचायत का चुनाव कराने हेतु निर्णय राज्य सरकार द्वारा लिया जाता है। भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायतों के लिए कुल कितने विषय निर्धारित किए गए हैं? सही आंसर है 29 यानी कि 29।
इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक स्तर प्राप्त हुआ था। चुनाव पंचायत कितने अंतराल में होते हैं? तो याद रखिएगा, चुनाव सॉरी पंचायत चुनाव पंचायत चुनाव प्रत्येक पांच वर्ष के अंतराल में होते हैं। किस अनुच्छेद के अंतर्गत पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर होगा अनुच्छेद 243 के अंतर्गत, 243 के अंतर्गत पंचायतों को संवैधानिक दर्जा मिला है। राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है। कब? 24 अप्रैल को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में सर्वप्रथम पंचायती राज प्रणाली का शुभारंभ कब और कहां हुआ? तो देखिए ये हुआ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, नागौर जिला है ये राजस्थान का, ठीक है। त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली स्थापित करने की अनुशंसा सर्वप्रथम किस समिति द्वारा दी गई थी? तो ये दी गई बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा। अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज के लिए किस प्रतिमान की संस्तुति की थी? आंसर है द्विस्तरीय। पंचायतों एवं नगरपालिकाओं नगरपालिकाओं के संबंध में भारतीय संविधान में किस वर्ष प्रावधान किया गया? सही आंसर है 1993 में। पंचायती राज को किस संस्था द्वारा स्वशासन की इकाई के रूप में संगठित किया गया है? सही आंसर है भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। देखिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित समितियां हैं, उनके समय दिए हैं। पहली है बलवंत राय समिति, समय याद रखिएगा 1957। इसके बाद आई अशोक मेहता समिति, ये इसका समय रहा 1977। फिर आई जी बी के राव समिति, समय था 1985 का। फिर है एम एल सिंघवी समिति, समय है 1986 का। इसके बाद है संथानम समिति, समय है उन्नीस सौ बासठ। नेक्स्ट है सादिक अली समिति, इसका समय रखिएगा उन्नीस सौ चौंसठ में आई थी ये, ठीक है। पंचायत राज को संवैधानिक स्थिति प्रदान करने की संस्तुति किस समिति द्वारा दी गई? तो ये दी गई एल एम सिंघवी समिति के द्वारा, ठीक है। ये रही देखिए उन्नीस सौ छियासी वाली। किन पंचायत किन राज्यों में पंचायत समितियां तथा जिला परिषद को भी करारोपण की शक्ति दी गई है? आंसर है गुजरात, महाराष्ट्र एवं राजस्थान को। ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति क्या स्वरूप है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति का स्वरूप है प्रशासनिक प्राधिकरण। पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य ग्रामवासियों में शक्ति शक्ति का विकेंद्रीकरण तथा लोगों को विकासमूलक प्रशासन में भागीदारी के योग्य बनाना है। यह लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को प्रोत्साहित करता है। अगला क्वेश्चन है, यदि पंचायत भंग होती है तो कितनी अवधि के भीतर निर्वाचन करना अनिवार्य है? सही आंसर है छह माह, यानी कि छह महीने। पंचायतों में किन वर्गों के लिए आरक्षण का प्रावधान है? आंसर है महिला, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए।
देखिए एक यहाँ पर स्लाइड दी गई है, ग्यारहवीं अनुसूची के बारे में बताया गया है। देखिए ग्यारहवीं ग्यारहवीं अनुसूची क्या कहती है, इसमें पंचायतों की शक्ति उत्तरदायित्व निर्धारित किए गए। इस सूची में उनतीस विषय हैं, ठीक है। ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं, उनतीस। इस अनुसूची को तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ा गया और इसका अनुच्छेद है 243 जी, ठीक है, ऐसा याद कर सकते हैं। अब बारहवीं अनुसूची क्या कहती है, इसमें नगर पालिकाओं की शक्ति व उत्तरदायित्व के बारे में बतलाया गया है, ठीक है। ग्यारहवीं में पंचायत के बारे में और बारहवीं में नगर पालिका के बारे में, उनकी शक्ति के बारे में बताया गया है। और इसमें विषय कितने हैं बारहवीं अनुसूची में, तो उसमें अठारह विषय हैं। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ बानवे में इसको जोड़ा गया था और इसका अनुच्छेद है, आर्टिकल है यानी कि टू फोर्टी थ्री डब्ल्यू, या आप कह सकते हैं दो सौ तैंतालीस बा। देखिए एक फैक्ट लिखा है, क्या कह रहा है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन के अंतर्गत महिलाओं के लिए ग्राम पंचायत में तैंतीस प्रतिशत यानी कि तैंतीस परसेंट सीट आरक्षित की गई हैं। देखिए नेक्स्ट स्लाइड यहाँ पर है विभिन्न राज्यों में पंचायती राज व्यवस्थाएं, ठीक है, किस राज्य में किस स्तर की पंचायती व्यवस्था है ये बतलाया गया है। तो देखिए सबसे पहले मैं आप बात करेंगे ग्राम पंचायत की। एक स्तरीय, एक स्तरीय ग्राम पंचायत ये कहाँ कहाँ है, तो ये आपके है केरल में, जम्मू कश्मीर, त्रिपुरा, मणिपुर एवं सिक्किम में, ठीक है। इसका स्तर क्या है, एक स्तरीय। अगर हम बात करें दो स्तरीय, दो स्तरीय पंचायत की, तो इसमें आती है ग्राम पंचायत और पंचायत समिति, ठीक है। ये आपके देखिए किसके राज्य में, राज्य में है, असम, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और हरियाणा में। इसके बाद बात करेंगे तीन स्तरीय पंचायत की, तो देखिए इसमें ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद तीन स्तर होते हैं। और ये आपके देखिए कहाँ कहाँ हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, गुजरात एवं तमिलनाडु और राजस्थान में है। अब बात करें चार स्तरीय, तो देखिए चार स्तरीय पंचायत ये है आपके पश्चिम बंगाल में। इसके अंतर्गत ग्राम पंचायत, अंचल पंचायत, आंचलिक पंचायत और जिला परिषद होती है, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक फैक्ट दिया गया है, क्या कह रहा है देखिए, गुजरात की त्रिस्तरीय पंचायत संस्थाएं ग्राम पंचायत, तालुका समिति तथा जिला परिषद हैं तथा मेघालय, मिजोरम तथा नागालैंड में पंचायतों का गठन नहीं किया गया। इन राज्यों में एक स्तरीय जनजातीय परिषद कार्यरत होती है। अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण देने का प्रावधान करने के लिए किसे शक्ति प्रदान की गई है? सही आंसर है राज्य विधानमंडल को। उत्तर प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित सीटों की कुल संख्या कुल स्थानों का एक तिहाई है। कितना? एक तिहाई। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम का क्या उद्देश्य है? तो याद रखिएगा, देश में सशक्त एवं जीवंत पंचायती राज संस्थाओं की स्थापना करना। भारत के किस राज्य पंचायती राज से संबंधित मामलों की सुनवाई के लिए पृथक अपीलीय न्यायाधिकरण का गठन किया गया? राइट आंसर है केरल।
अनुसूचित जनजाति से परिपूर्ण किस राज्य में अनुसूचित जन अनुसूचित जातियों हेतु आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं है? तो यह है आपका अरुणाचल प्रदेश। कौन सा राज्य है? अरुणाचल प्रदेश। देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट आ रहा है, क्या कह रहा है? किसी राज्य के राज्यपाल को उस विशेष राज्य की पंचायतों द्वारा विनियोजित हो सकने वाले करों और शुल्कों के निर्धारण के सिद्धांतों के विषय में संस्तुति राज्य वित्त आयोग करता है। कौन करता है? राज्य वित्त आयोग। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, नगरपालिका किस संविधान संशोधन से संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा, नगरपालिका चौहत्तरवें संविधान संशोधन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन किस व्यवस्था को प्रोत्साहित करता है? राइट आंसर है स्वयं शासन की व्यवस्था को। किसको? स्वयं शासन की व्यवस्था को। राज्य वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो सही आंसर है अनुच्छेद 243 फर्स्ट के अंतर्गत राज्य वित्त आयोग का गठन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, पंचायती समिति के सदस्य किस चुनाव पद्धति से चुने जाते हैं? तो ये चुने जाते हैं जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से। किसी भी बीपीएल परिवार का एक वयस्क वयस्क सदस्य महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के अंतर्गत लाभ प्राप्त करने का पात्र होता है। ठीक है, इस फैक्ट को याद रखिएगा, यानी कि मनरेगा की ये बात कर रहा है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना में आयोजना बनाने, संपादन करने व क्रियान्वयन का उत्तरदायित्व किसका है? तो ये होता है ग्राम पंचायतों का। भारत के किस राज्य में पंचायतों में अल्पसंख्यकों के लिए आरक्षण प्राप्त है? तो याद रखिएगा, भारत का आंध्र प्रदेश एक आंध्र प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसमें अल्पसंख्यकों के लिए आरक्षण प्रदान है। देखिए, पंचायत राज से संबंधित समिति संविधानीकरण के बाद की बात कर रहा है, तो पहली समिति है यहाँ पर, समिति का नाम है पंचायती राज संस्थाओं के अधिकार तथा प्रकार्यों के हस्तांतरण के लिए गठित टास्क फोर्स। ठीक है, इसके अध्यक्ष थे ललित माथुर, वर्ष था 2001। अगली है निम्नतम स्तर पर निम्नतम स्तर पर नियोजन के लिए गठित विशेष समूह, अध्यक्ष हैं बी रामचंद्रन, समय है 2005 का ये। ठीक है, इसका वर्ष कितना है? 2005। नेक्स्ट है जिला स्तर नियोजन की नियमावली तैयार करने का कार्यदल, अध्यक्ष हैं श्रीमती राजवंत संधू राजवंत संधू और समय याद रखिएगा 2008। डीआरडीए जिला ग्रामीण एजेंसी के पुनर्गठन के लिए गठित समिति थी, इसके अध्यक्ष थे बी रामचंद्रन और इसका गठन किया गया 2010 में। अगला है आम वस्तुओं एवं सेवाओं की कुशल आपूर्ति के लिए पंचायतों के उत्तोलन की विशेष समिति, इसके अध्यक्ष थे मणिशंकर अय्यर और इसका गठन वर्ष था 2012। देखिए एक इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर लिखी है, क्या कह रहा है? नगर पालिका को बारहवीं बारहवीं यानी कि बारह बारहवीं अनुसूची में वर्णित कुल 18 विषयों पर विधि बनाने की शक्ति प्रदान की गई है।
अब बात करेंगे संविधान संशोधन से बनने वाले इंपॉर्टेंट प्रश्नों की। संविधान संशोधन का प्रावधान किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? सही आंसर है अनुच्छेद 368 के अंतर्गत। भारतीय संविधान में संशोधन के लिए संसद के किस सदन में विधेयक लाया जा सकता है? तो लोकसभा अथवा राज्यसभा किसी भी सदन में लाया जा सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगला, किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा जाता है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन को, ठीक है, बयालीसवें संविधान संशोधन को लघु संविधान कहा जाता है। साधारण बहुमत से संशोधित किए जाने वाले कुछ उपबंध, देखिए अनुच्छेद दो, तीन और चार संसद को विधि द्वारा यह अधिकार देता है कि भारतीय संघ में नए राज्यों को शामिल कर सकें तथा राज्यों की सीमा परिवर्तन द्वारा नए राज्यों का निर्माण कर सकें। अगला पॉइंट है अनुच्छेद पचहत्तर, संतानवे, एक सौ पच्चीस, एक सौ पैंसठ पाँच तथा दो सौ इक्कीस दो द्वितीय अनुसूची में परिवर्तन की अनुमति देता है। ठीक है, नेक्स्ट है अनुच्छेद एक सौ पाँच तीन संसद द्वारा पारित किए जाने वाले पर संसदीय विशेष अधिकारों की व्यवस्था करता है ये। नेक्स्ट है अनुच्छेद 106, क्या बताया गया इसके अंदर? संसद द्वारा पारित किए जाने पर संसद सदस्यों के वेतन एवं भत्ते की व्यवस्था करता है अनुच्छेद 106। अगला है अनुच्छेद 120 दो संसद द्वारा किसी नई व्यवस्था के ना किए जाने पर 15 वर्षों के उपरांत अंग्रेजी को संसदीय भाषा के रूप में छोड़ने की व्यवस्था ये करता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 124 फर्स्ट, इसमें यह व्यवस्था है कि संसद द्वारा किसी व्यवस्था के ना होने तक उच्चतम न्यायालय में सात न्यायाधीश होंगे। अनुच्छेद 135 में क्या बतलाया गया है? तो देखिए संसद को सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में परिवर्तन करने की शक्ति देता है ये। अगला है अनुच्छेद 169 फर्स्ट, कुछ शर्तों के साथ विधान परिषद को भंग करने की व्यवस्था करता है। इसके बाद है अनुच्छेद दो सौ उनतालीस, संघ राज्य क्षेत्रों के लिए मंत्री परिषद का सृजन करता है ये। कौन सा? अनुच्छेद दो सौ उनतालीस। दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र किस संविधान संशोधन द्वारा बना है? तो सही सही आंसर इसका सिक्सटी नाइनवा संविधान संशोधन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा ये। निन्यानवेवा संविधान संशोधन विधेयक किससे संबंधित है? तो ये है राष्ट्रीय न्यायिकी नियुक्ति आयोग के गठन से। भारतीय संविधान में नवी अनुसूची कब जोड़ी गई? ध्यान रखिएगा भारतीय संविधान में नवी अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा जोड़ी गई। संविधान का छियासीवां संविधान संशोधन विधेयक संबंधित है। तो ध्यान रखिएगा संविधान का छियासीवां संविधान संशोधन 6 से 14 वर्ष के बच्चों के निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा से संबंधित है। अगला पॉइंट देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा है, विधानसभा तथा लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर बावनवा संविधान संशोधन द्वारा प्रतिबंध लगाया गया।
भारतीय संविधान का 79वां संशोधन संबंधित है। तो देखिए ये है लोकसभा और राज्यसभा में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण से, ठीक है। कौन सा? 79वां संविधान संशोधन। वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम संविधान संशोधन किससे संबंधित था? तो ये था कुछ राज्यों में किए गए कृषि व कृषि भूमि संबंधी विधियों के संरक्षण से। अगला क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से किस विधेयक को पारित होना आवश्यक होता है? तो ये होता है संविधान संशोधन, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, सर्वोच्च न्यायालय ने गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य विवाद में सर्वप्रथम संसद की संविधान संशोधन शक्ति को सीमित किया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के संशोधनों में से किस संशोधन द्वारा केंद्रीय मंत्रिमंडल के आकार का लोकसभा की कुल सदस्यों संख्या, लोकसभा की कुल सदस्य संख्या 15% तक सीमित कर दी गई? तो ये की गई है 91वें संविधान संशोधन द्वारा। अब देखिए, विशेष बहुमत और राज्यों के अनुसमर्थन द्वारा होने वाले संशोधन के अंतर्गत आने वाले विषय, ठीक है। तो पहला है आपका अनुच्छेद चौवन, यह है आपके राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित। इसके बाद है अनुच्छेद पचपन, राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया से संबंधित है ये। इसके बाद आता है अनुच्छेद 73, संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार इसमें बतलाया गया है। फिर है अनुच्छेद एक सौ बासठ, जो कि राज्यों की कार्यपालिका शक्ति के विस्तार के बारे में बतलाता है। फिर है अनुच्छेद 241, संघ राज्य क्षेत्रों के लिए उच्च न्यायालय की ये व्यवस्था करता है। इसके बाद आता है भाग पाँच अध्याय चार, संघ की न्यायपालिका से संबंधित है ये। भाग छः अध्याय पाँच, ये है आपका राज्यों के उच्च न्यायालय से संबंधित। इसके बाद आता है भाग ग्यारह अध्याय एक, संघ व राज्यों के बीच विधायी संबंध से संबंधित है। फिर है सातवीं अनुसूची, अगला पॉइंट है सातवीं अनुसूची की किसी सूची में संशोधन करना, यानी कि संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची की ये बात कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व, ठीक है, अनुसूची चार में। फिर है स्वयं अनुच्छेद 368 संविधान संशोधन की प्रक्रिया में संशोधन करना। देखिए इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर लिखी है, क्या कह रहा है, छियासीवां संविधान संशोधन 2003 द्वारा शिक्षा के अधिकार से संबंधित अनुच्छेद 21 ए संविधान में जोड़ा गया है। देखिए अब हम बात करेंगे विविध की, यानी कि मिसलिनियस की, और सबसे पहले यहाँ पर आता है राष्ट्रपति व उनके कार्यकाल और उनके कुछ मुख्य तथ्य, विशेष तथ्य भी यहाँ पर दिए गए हैं। देखिए स्लाइड को हम ज़्यादा जूम करेंगे तो हम क्लियर नहीं पढ़ सकते, ठीक है, इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि आपको अधिक से अधिक इसको जूम करके दिखा सकूँ। देखिए चलिए तो देखिए पहला नाम आता है दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यहाँ पर इनका जीवन काल दिया है, यानी कि इनकी डेट ऑफ बर्थ और डेथ ऑफ बर्थ दोनों दी हैं, ठीक है, जन्मदिन और इनका मृत्यु का दिन। अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ चौरासी में इनका जन्म हुआ और उन्नीस सौ तिरसठ में इनकी मृत्यु हुई डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की। इनका कार्यकाल रहा 26 जनवरी 1950 से 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक, ठीक है। और विशेष तथ्य क्या है इनके लिए, संविधान सभा के ये स्थायी स्थायी अध्यक्ष थे, ठीक है। अगला नाम आता है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का। क्रम के अनुसार ये दूसरे राष्ट्रपति थे, ठीक है। इनका कार्यकाल रहा 13 मई उन्नीस सौ बासठ से 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ, ठीक है। इनके बारे में विशिष्ट बात क्या है, ये भारत ये भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे, ठीक है। कौन? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इसके बाद आता है बात, तीसरा नाम है डॉक्टर जाकिर हुसैन का, ठीक है। क्रम के अनुसार तीसरे हैं ये डॉक्टर जाकिर हुसैन। तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ से तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक इनका कार्यकाल रहा। और इनकी खास बात रही ये रही इनके इस समय की कि इनकी मृत्यु इनके कार्यकाल के समय में हुई थी। एग्जाम में पूछ लेता है ऐसे कौन से राष्ट्रपति थे जिनकी मृत्यु उनके कार्यकाल के समय में हुई, तो ये थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। अब देखिए इनकी मृत्यु हो गई समय से पहले, यानी कि पाँच साल का यदि ये अपना कार्यकाल पूरा करते लेकिन इनकी मृत्यु हो गई तो इनकी जगह पर कार्यवाहक राष्ट्रपति आए, ठीक है। तो देखिए पहले ये आए बारहगिरी वेंकट बारहगिरी वेंकटगिरी, ठीक है, कार्यवाहक रहे ये तीन मई से उन्नीस सौ उनहत्तर से बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तक, और ये उपराष्ट्रपति बने, ठीक है, भारत के उपराष्ट्रपति भी थे आगे चलकर। इसके बाद आए मोहम्मद हिदायतुल्लाह, ये भी कार्यवाहक राष्ट्रपति थे, ये मुख्य न्यायाधीश थे दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इन्होंने मुख्य न्यायाधीश का पदभार संभाला है और इनका कार्यकाल रहा बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर। इसके बाद देखिए क्रम के अनुसार आते हैं आपके चौथे बारहगिरी वेंकटगिरी, ठीक है, बारहगिरी वेंकटगिरी कार्यकाल रहा 24 अगस्त से 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर, ठीक है, 24 अगस्त ही है। और स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में इन्होंने जीत हासिल की थी, ठीक है, इनकी खासियत है। अगला पांचवा क्रम है फखरुद्दीन अली अहमद, ठीक है, केंद्रीय मंत्री थे ये और इनका कार्यकाल रहा चौदह सॉरी चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर से ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर। इसके बाद बी डी जत्ती आए दोस्तों, ठीक है, ये कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे बी डी जत्ती। कारपक इनका कार्यकाल रहा ग्यारह फरवरी से उन्नीस सौ सत्तर सतहत्तर से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर, ठीक है, और आगे चलकर ये भारत के उपराष्ट्रपति भी बने, ठीक है। अगले देखिए फिर आता है छठवें छठवां क्रम आता है नीलम संजीवा रेड्डी का, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, निर्विरोधित निर्वाचित होने वाले ये प्रथम राष्ट्रपति थे ये, ठीक है, और 1969 में पराजित, ठीक है, और इनका कार्यकाल रहा 25 जुलाई 1977 से 25 जुलाई 1982। इसके बाद देखिए सातवां क्रम आता है ज्ञानी जैल सिंह का, 25 जुलाई उन्नीस सौ बयासी से 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी इनका कार्यकाल रहा। ये प्रथम सिख राष्ट्रपति थे, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। प्रथम सिख राष्ट्रपति कौन थे? ज्ञानी जैल सिंह। आठवां क्रम है आपका आर वेंकटरमन। इनका कार्यकाल रहा 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी से 25 जुलाई उन्नीस सौ बानवे, ठीक है। ये उपराष्ट्रपति भी थे, इनका तथ्य खास खास विशिष्ट तथ्य ये है। फिर आते हैं शंकर दयाल। इनका समयकाल रहा कार्यकाल 25 जुलाई उन्नीस सौ बानवे से 25 जुलाई संतानवे, उपराष्ट्रपति रहे ये। इसके बाद आते हैं के आर नारायण, ठीक है। कार्यकाल है 25 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे से जुलाई 2002 तक। उपराष्ट्रपति चार प्रधानमंत्रियों के साथ कार्य किया उन्होंने, ठीक है। उपराष्ट्रपति भी रहे और चार प्रधानमंत्रियों के साथ कार्य किया। इसके बाद नाम आता है दोस्तों doctor A P J Abdul Kalam का, ठीक है। Doctor A P J Abdul Kalam का इनकी डेट ऑफ बर्थ याद रखिएगा 1931 में ये पैदा हुए और 2015 में इनका देहांत हुआ। कार्यकाल रहा 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007। प्रथम वैज्ञानिक राष्ट्रपति थे ये, ठीक है, भारत के। इसके बाद नाम आता है प्रतिभा पाटिल। कार्यकाल रहा 25 जुलाई 2007 से 25 जुलाई 2012। प्रथम महिला राष्ट्रपति रही ये भारत की, ठीक है। अगला नाम आता है प्रणब मुखर्जी जी का, ठीक है। 1935 से 2020 इनका देखिए डेट ऑफ बर्थ है 1935 और 2020 इनका क्या बोलते हैं देहांत का समय है, ठीक है। निधन का 2020 में हुआ। इनका कार्यकाल रहा 25 जुलाई 2012 से 25 जुलाई 2017। ये प्रथम बंगाली राष्ट्रपति थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद नाम आता है रामनाथ कोविंद जी का, ठीक है। 25 जुलाई 2017 से अब तक यानी कि वर्तमान समय तक ये राष्ट्रपति हैं और उत्तर प्रदेश मूल के प्रथम राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। देखिए दोस्तों अब बात करेंगे भारत के मुख्य न्यायाधीशों की, ठीक है। देखिए यहाँ पर बहुत से नाम हैं, अभी ये खत्म नहीं हो रहा है क्योंकि अभी वर्तमान में एन वी रमना बने हैं और जो कि क्रम के अनुसार अड़तालीसवें राष्ट्रपति हैं, ठीक है। तो 48 नाम आप ऐसे याद आसानी से याद नहीं रख सकते, लेकिन यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नाम हैं जिनके नाम आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, उन्हें आप एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए आप इसका स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, आप इसको स्क्रीनशॉट करके भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ मैं आपको इंपॉर्टेंट बताता हूँ। देखिए सबसे पहले आप शुरू के शुरुआत के चार मुख्य न्यायाधीशों के नाम याद रखिए। देखिए चार कौन से हैं मुख्य न्यायाधीश, देखिए ये रहे। तो पहले थे प्रथम भारत के मुख्य न्यायाधीश प्रथम थे हीरालाल जे कानिया, इनका समय याद रखिएगा। कार्यकाल था 26 जनवरी 1950 से 6 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है। दूसरे हैं एम पतंजलि शास्त्री, ठीक है, और तीसरे मेहर चंद्र महाजन और चौथे हैं बी के मुखर्जी, ठीक है। ये चार नाम आपको याद रखना जरूरी है क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी इनको क्रम से लगाने को दे देता है ये, ठीक है। शुरू के चार आप याद रखिएगा और बाकी के यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो देखिए स्क्रीनशॉट आप इसका स्क्रीनशॉट आप कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। फिलहाल मैं आपको देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें नाम है एम हिदायतुल्लाह का, ठीक है।
क्योंकि ये राष्ट्रपति भी बने हमारे, इसलिए ये नाम इंपॉर्टेंट है, एम हिदायतुल्ला, ठीक है। इसके बाद आता है एक इंपॉर्टेंट नाम और, जिनका नाम है दोस्तों एम एच कानिया, तेईस नंबर पे ही, ठीक है। इनका समय कार्यकाल भी याद रखना, ठीक है, एम एच कानिया। और बताता हूँ आपको M N Venkatachaliah. Practice set में जो आपको अधिकतर क्वेश्चन कहाँ से बनते हैं मैं आपको बताता हूँ। देखिए के सुब्बा राव, ठीक है, नवे नंबर में है ये के सुब्बा राव, इनका समय था उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सड़सठ, ठीक है, याद रखिएगा इनको। और मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर श्री रंगनाथ मिश्रा, ठीक है, ये देखिए नाम रहा रंगनाथ मिश्रा, ये नाम इंपॉर्टेंट है, हैं। और आगे बढ़ते हैं, देखिए काफ़ी सारे हैं दोस्तों यहाँ पर, ठीक है ना। और आपको ये अभी वर्तमान में कौन है, देखिए वर्तमान में आपको यहाँ पर याद रखना है दीपक रंजन, दीपक मिश्रा जी का नाम, रंजन गोगोई, शरद अरविंद बोबडे और एन वी रमन्ना। यहाँ से भी एग्जामिनर क्वेश्चन बना देता है, लास्ट के चार आपको याद रखना है। वर्तमान में कौन है, एन वी रमन्ना है, ठीक है। और आप इसका भी स्क्रीनशॉट कर सकते हैं यदि आपको ये इसको आप पढ़ना चाहते हैं। यहाँ पर के, केवल कार्यकाल दिया है और उनके समय, देखिए कार्यकाल दिए गए हैं, उनकी समय दिया गया है इनका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। देखिए इसी प्रकार देखिए दोस्तों भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की बात करें तो यहाँ पर आपको शुरू के शुरुआत के चार याद रखना है सबसे पहले, ठीक है। तो प्रथम भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे, सुकुमार सेन, ठीक है, प्रथम थे ये। इसके बाद बने के वी के सुंदरम, फिर बने तीसरे एस पी सेन वर्मा, चौथे बने डॉक्टर नागेंद्र सिंह, ठीक है। ये चार नाम आपको याद रखना है शुरुआत की, पूछ सकता है यहाँ से। देखिए पद धारण की इनकी पद धारण का समय दिया है, सुकुमार सेन 21 मार्च 1950 को उन्होंने पद धारण किया और 19 दिसंबर उन्नीस सौ अंठावन को उन्होंने पद से त्यागपत्र या फिर पद मुक्ति हुई इनकी। के वी के सुंदरम देखिए 20 दिसंबर उन्नीस सौ अंठावन को उन्होंने पद धारण किया है और 30 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को उन्होंने पद, पद से मुक्त हुए ये। फिर आते हैं एस पी सेन वर्मा, 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ सड़सठ पर इन्होंने पद धारण किया और पद मुक्ति है इनकी 30 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर में। चौथे हैं आपके डॉक्टर नगेंद्र सिंह, 1 अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर को उन्होंने पद धारण किया और 6 फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर में पद मुक्ति हुई है इनकी, ठीक है। देखिए बाकी के यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। लेकिन मैंने आपको बता दिया शुरू के चार इंपॉर्टेंट हैं और सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है पहले सुकुमार सेन, ठीक है। बढ़ते जा रहे हैं देखिए दोस्तों ये, ठीक है ना, बढ़ते जा रहे हैं यहाँ तक हैं पैंतीस तक। सुशील चंद्र शर्मा तेरह अप्रैल, सुशील चंद्रा देखिए तेरह अप्रैल उन्नीस सौ इक्कीस से वर्तमान समय यहाँ लिखा है। देखिए विशेष तथ्य क्या है, देश की प्रथम महिला मुख्य चुनाव आयुक्त श्रीमती बी एन रमा देवी कार्यवाहक थी और देश के प्रथम मुस्लिम मुख्य चुनाव आयुक्त डॉक्टर शहाबुद्दीन याकूब कुरैशी थे, ठीक है।
देखिए अगली स्लाइड जो है भारत के प्रधानमंत्रियों की है। अब मैं इसको आपको पूरा पढ़ाऊंगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और इंपॉर्टेंट भी हैं, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है। मुख्य न्यायाधीश आप चाहें तो 48 मुख्य न्यायाधीश के नाम याद रखने से आपको लाभ तो होगा, लेकिन मैं नहीं समझता कि आपको इतना लाभ होगा। वहाँ से आपको जो मैंने इंपॉर्टेंट था वो आपको बता दिया, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री से यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनते हैं, इन्हें देख लीजिए। तो देखिए पहले है आपके, सबसे पहले है पंडित जवाहरलाल नेहरू, भारत के प्रथम, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। इनकी अवधि देखिए दोस्तों, 15 अगस्त 1947 से 27 मई 1964 तक इनका कार्यकाल रहा, यानी कि सबसे लंबा कार्यकाल है अभी वर्तमान समय में, ठीक है। अब देखिए विशेष तथ्य, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री की मृत्यु पदावधि, पदावधि के दौरान हुई थी, ठीक है। अगले हैं गुलजारी लाल नंदा, क्रम है इनका दूसरा, 27 मई 1964 से 9 जून 1964 तक इनका कार्यकाल रहा। प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे ये भारत के। इसके बाद नाम आता है लाल बहादुर शास्त्री का, तीसरे नंबर पर। समय है 9 जून 1964 से 11 जनवरी 1966, ठीक है। इनके बारे में विशेषता क्या है, प्रथम प्रधानमंत्री जिनकी विदेश में आधिकारिक यात्रा के दौरान मृत्यु हो गई, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चौथा नाम आता है गुलजारी लाल नंदा का, ठीक है, गुलजारी लाल नंदा। समय रहा 11 जनवरी 1966 से 24 जनवरी 1966 तक, ठीक है। प्रथम जो दूसरी बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने, कौन? गुलजारी लाल नंदा। यहाँ भी देखिए इनका नाम था और यहाँ फिर आ गया नाम, ठीक है ना, दूसरे नंबर पर और फिर चौथे पर। इसके बाद आती है पांचवें नंबर पर इंदिरा गांधी। कार्यकाल यानी कि अवधि है 24 जनवरी 1966 से 24 मार्च 1977, ठीक है, 77। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी ये। इनके लिए मुख्य तथ्य यहाँ से ये बनता है कि भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी ये। छठा क्रम है आपका मोरारजी देसाई का, 24 मार्च 1977 से 28 जुलाई 1989 तक ये रहे, यानी कि 1979 तक। सबसे अधिक आयु के यानी कि 81 वर्ष के और प्रथम प्रधानमंत्री जिन्होंने अपने पद से त्यागपत्र दिया था, तो ये कौन थे? मोरारजी देसाई। अगला नाम है चरण सिंह, 28 जुलाई 1979 से 14 जनवरी 1980 तक इनका अवधि रही और एकमात्र प्रधानमंत्री जो संसद के किसी अधिवेशन में शामिल नहीं हुए वो कौन थे? चौधरी चरण सिंह, पूरा नाम था इनका। फिर आती हैं इंदिरा गांधी, ठीक है। इसके बाद 14 जनवरी 1980 से 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी तक ये अवधि तक प्रधानमंत्री रहीं। प्रथम प्रधानमंत्री जिनकी कार्यकाल के दौरान हत्या कर दी गई, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इंदिरा गांधी के बारे में तथ्य क्या है? प्रथम प्रधानमंत्री जिनके कार्यकाल के दौरान उनकी हत्या कर दी गई। इसके बाद आते हैं दोस्तों राजीव गांधी, ठीक है, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी से एक दिसंबर उन्नीस सौ नवासी इनका कार्यकाल रहा। सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री ये बने, ठीक है, चालीस वर्ष इनकी उम्र थी उस समय, ये तथ्य इनके लिए इंपॉर्टेंट। इसके बाद आते हैं विश्वनाथ प्रताप सिंह, समय रहा एक दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से दस दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे। प्रथम प्रधानमंत्री जिन्हें अविश्वास प्रस्ताव द्वारा पद छोड़ना पड़ा, कौन थे? विश्वनाथ प्रताप सिंह। इसके बाद आते हैं चंद्रशेखर, दस नवंबर 1990 से 20 जून उन्नीस सौ इक्यानवे तक इनका समयकाल रहा। इसके बाद आते हैं पी वी नरसिम्हा राव, नरसिंह राव, ठीक है, 20 जून उन्नीस सौ इक्यानवे से 16 मई उन्नीस सौ छियानवे तक ये प्रधानमंत्री रहे। प्रथम दक्षिण भारतीय प्रधानमंत्री हैं, ये ध्यान रखिएगा, मुख्य पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है इनके बारे में, ठीक है। अगले आए हैं इसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी, 16 मई उन्नीस सौ छियानवे से एक जून, एक जून उन्नीस सौ छियानवे तक, यानी कि सबसे छोटी अवधि के प्रधानमंत्री, सत्रह दिन के प्रधानमंत्री। इसके बाद बात आती है एच डी देवगौड़ा की, एक जून उन्नीस सौ छियानवे से इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे तक प्रधानमंत्री रहे, दक्षिण भारतीय द्वितीय प्रधानमंत्री थे ये। फिर बात करेंगे इंद्र कुमार गुजराल, इनका समयकाल रहा इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे से इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे, ठीक है। पूर्व सोवियत संघ में भारत के राजदूत के रूप में उन्होंने कार्य किया। इसके बाद दोस्तों बात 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 होगी अटल बिहारी वाजपेयी की दोबारा से, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी फिर से बने इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे से बाईस मई दो हज़ार चार तक प्रधानमंत्री। प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री जिन्होंने अपना पांच वर्ष का कार्यकाल पूरा किया था, ठीक है, ये अटल बिहारी वाजपेयी थे। इसके बाद नाम आता है मनमोहन सिंह का, ठीक है। अठारह मार्च दो हज़ार चौदह से छब्बीस मई दो हज़ार दस चौदह तक ये आपके प्रधानमंत्री रहे और भारत में उदारीकरण का जनक कहा जाता है इनको, किनको? मनमोहन सिंह को। भारत में उदारीकरण का जनक किसे कहते हैं? मनमोहन सिंह को। इसके बाद क्रम के अनुसार नरेंद्र मोदी जी आते हैं छब्बीस मई दो हज़ार चौदह से तीस मई दो हज़ार उन्नीस तक, प्रथम मुख्यमंत्री जो सीधे प्रधानमंत्री बने, ठीक है। इसके बाद नरेंद्र मोदी जी दोबारा आते हैं तीस मई दो हज़ार उन्नीस से और वर्तमान समय में इनका कार्यकाल चल रहा है। एक कार्यकाल पूरा करके लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए निर्वाचित होने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। आप देखिए संक्षिप्त विश्लेषण देख लीजिए, एक छोटा सा यहाँ पर विश्लेषण दिया गया है। देखिए, प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ सैंतालीस से चौंसठ तक। सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री कौन रहे? पंडित जवाहरलाल नेहरू, सत्रह साल। सबसे छोटा कार्यकाल अटल बिहारी वाजपेयी जी का तेरह दिन, ठीक है, उन्नीस सौ छियानवे में। कार्यवाहक प्रधानमंत्री गुलजारीलाल नंदा दो बार, उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ छियासठ। एक से अधिक बार प्रधानमंत्री कौन बने? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू तीन बार, इंदिरा गांधी तीन बार, अटल बिहारी वाजपेयी तीन बार, डॉक्टर मनमोहन सिंह दो बार और नरेंद्र मोदी दो बार।
देखिए अगली स्लाइड में राज्यों के लिए विशेष प्रावधानों से संबंधित अनुच्छेद बताए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आता है अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर, महाराष्ट्र तथा गुजरात राज्य के लिए विशेष प्रावधान इसके अंतर्गत बताए गए हैं। फिर है तीन सौ इकहत्तर ए, नागालैंड राज्य के लिए विशेष प्रावधान इसके अंदर बताए गए हैं। फिर आता है तीन सौ इकहत्तर बी, असम राज्य के लिए विशेष प्रावधान के बारे में बतलाया गया है यहाँ पर। इसके बाद है तीन सौ इकहत्तर सी, मणिपुर राज्य के लिए विशेष प्रावधान तीन सौ इकहत्तर सी में बताए गए। फिर है अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर डी, आंध्र प्रदेश राज्य या तेलंगाना राज्य के लिए विशेष प्रावधान इसके अंदर बताए गए हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आता है तीन सौ इकहत्तर ई, तीन सौ इकहत्तर ई आंध्र प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना के बारे में बतलाया गया है इसके अंदर। इसके बाद है तीन सौ इकहत्तर एफ, सिक्किम राज्य के लिए विशेष प्रावधान है यहाँ पर। फिर है तीन सौ इकहत्तर जी, मिजोरम राज्य के लिए विशेष प्रावधान बताए गए हैं यहाँ पर। फिर आता है तीन सौ इकहत्तर एच, अरुणाचल प्रदेश राज्य के लिए विशेष प्रावधान बताए गए हैं इसमें, ठीक है, किसमें, तीन सौ इकहत्तर एच में। फिर आता है तीन सौ इकहत्तर आई, गोवा राज्य के लिए विशेष प्रावधान बताए गए। फिर आता है तीन सौ इकहत्तर जे, कर्नाटक राज्य के लिए विशेष प्रावधान बताए गए हैं इसके अंदर, किसमें, तीन सौ इकहत्तर जे में। देखिए दोस्तों अगली स्लाइड में यहाँ पर आपको जनजातीय क्षेत्र बताए गए हैं और किस राज्य में है ये। तो देखिए हम इसको उल्टा पढ़ेंगे। देखिए जनजातीय क्षेत्र देखते हैं पहले, दीमा, दीमा हसाओ जिला, पूर्व नाम है उत्तरी कछार पहाड़ी जिला, ये आता है असम में। इसके बाद है कार्बी आंगलांग जिला, ये जनजातीय क्षेत्र कहाँ है, ये भी असम में है। फिर है बोडोलैंड प्रदेश क्षेत्र जिला, ये भी असम में आता है, ठीक है। अगला देखते हैं खासी पहाड़ी जिला, जयंतिया पहाड़ी जिला और गारो पहाड़ी जिला, ये कहाँ आता है, मेघालय में। नेक्स्ट है त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र जिला, ये आता है त्रिपुरा में। इसके बाद है चकमा जिला और मारा जिला, ये आते हैं आपके मिजोरम में। कहाँ पर आते हैं, मिजोरम में। अगली स्लाइड है यहाँ पर नियामक निकाय, रेगुलेटरी बॉडीज। तो पहला है बीमा विनियामक एवं विकास प्राधिकरण, जिसको शॉर्ट में इरेडा भी कहते हैं। इसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ निन्यानवे में और इसका संबंध है बीमा क्षेत्र से। फिर आता है सेबी, पूरा नाम है भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, स्थापना की गई उन्नीस सौ बानवे में और ये शेयर बाजार से संबंधित है। फिर आता है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, स्थापना दो हज़ार तीन, क्षेत्र है इसका व्यापार प्रबंध से संबंधित है ये। नेक्स्ट है भारतीय दूरसंचार दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण, यानी कि ट्राई की बात कर रहा है, स्थापना हुई उन्नीस सौ संतानवे में और ये संबंधित है दूरसंचार से। नेक्स्ट है पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड, स्थापना की गई दो हज़ार छह में, इसका संबंध है पेट्रोल प्राकृतिक गैस क्षेत्र से। फिर आता है केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग, स्थापना की गई दो हज़ार तीन में, क्षेत्र है विद्युत से संबंधित।
अगला है परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड, स्थापना हुई उन्नीस सौ तिरासी में और क्षेत्र है इसका संबंधित परमाणु ऊर्जा से। फिर आता है पेंशन निधि नियामक एवं विकास प्राधिकरण, स्थापना वर्ष है 2003 और क्षेत्र है ये पेंशन से संबंधित, ठीक है। नेक्स्ट है हाउस रेगुलेटरी अथॉरिटी, स्थापना 2016, संबंध है आवास क्षेत्र से। फिर आता है प्रसार भारती, स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी इसकी, ये रेडियो एवं दूरदर्शन से संबंधित है। देखिए अब हम बात करेंगे देश के अर्धसैनिक सुरक्षा बलों की। तो सबसे पहले बात करते हैं आईटीबीपी की, यानी कि भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस की। स्थापना हुई इसकी उन्नीस सौ बासठ में, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है और उद्देश्य है भारत तिब्बत सीमा की निगरानी करना। फिर बात करते हैं असम राइफल की, स्थापना हुई 1835 में, इसका मुख्यालय शिलोंग असम में है, ठीक है। आप केवल इसी को याद कर लीजिए, बाकी सभी के मुख्यालय देखिए नई दिल्ली में है अभी तक। पूरी स्लाइड देखिए, सबके नई दिल्ली में मुख्यालय, केवल असम राइफल का मुख्यालय कहाँ है? शिलोंग असम में। उद्देश्य है पूर्वोत्तर की सुरक्षा करना। फिर आता है सीआरपीएफ, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, स्थापना हुई उन्नीस सौ उनतालीस में, मुख्यालय नई दिल्ली में है। उद्देश्य क्या है? आंतरिक सुरक्षा करना। इसके बाद आता है आरएएफ, त्वरित कार्रवाई बल, स्थापना उन्नीस सौ बानवे, मुख्यालय नई दिल्ली और सांप्रदायिक दंगा नियंत्रण करता है ये। फिर आता है एसएसबी, सशस्त्र सीमा बल, स्थापना हुई इसकी उन्नीस सौ तिरसठ में, मुख्यालय नई दिल्ली में है। भारत नेपाल सीमा की सुरक्षा करता है ये, ठीक है। फिर आता है बीएसएफ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, सीमा सुरक्षा बल, स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ, मुख्यालय नई दिल्ली, अंतर्राष्ट्रीय सीमा की सुरक्षा करता है ये। फिर है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ, स्थापना हुई 1969 में, मुख्यालय है नई दिल्ली में, पीएसयूएस की सुरक्षा करता है ये। फिर है एनएसजी यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड, स्थापना उन्नीस सौ चौरासी, मुख्यालय नई दिल्ली में है, देश में आतंकवादी हमले से सुरक्षा करता है ये हमारी, ठीक है। फिर आता है होम गार्ड्स, स्थापना उन्नीस सौ छियालीस, ठीक है। इसका मुख्यालय आपको प्रत्येक राज्य में मिलेगा, इसलिए यहाँ पर लिखा नहीं है, ठीक है, प्रत्येक राज्य में। नागरिक अशांति और सांप्रदायिक दंगों को नियंत्रित करने के लिए इसको बनाया गया, किसको? होमगार्ड को। अब बात करेंगे रेलवे सुरक्षा बल की, स्थापना 1957, मुख्यालय नई दिल्ली, रेल यात्रियों, रेलवे परिसंपत्तियों एवं रेलवे परिच्छेद की सुरक्षा करता है ये। फिर है विशेष सुरक्षा समूह, स्थापना उन्नीस सौ अठासी, मुख्यालय नई दिल्ली में है। प्रधानमंत्री अथवा पूर्व प्रधानमंत्री तथा उनके परिवार की को सुरक्षा देता है ये, एसपीजी बोलते हैं इसको, ठीक है। फिर है मरीन कमांडो फोर्स, मार्कोस कहते हैं, उन्नीस सौ सतासी में स्थापना हुई और ये इसका उद्देश्य क्या है? नौसैनिक बल, ठीक है। चलिए प्रमुख देशों के नागरिक सम्मान की यहाँ पर बात की गई है, ठीक है, प्रमुख देशों के नागरिक सम्मान। तो देखिए अमेरिका का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है the presidential medal of freedom. मैं इसको जूम कर देता हूँ जिससे आपको क्लियर दिखाई दे। देखिए अमेरिका के सर्वोच्च नागरिक सम्मान का नाम का क्या है? The presidential medal of freedom. फिर देखिए ब्रिटेन का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है? इसका नाम है जॉर्ज क्रॉस। फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, इसका नाम क्या है? The legion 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 d'honneur. Canada का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, इसका नाम है दी ऑर्डर ऑफ मेरिट। क्या नाम है? The order of merit. अब बात करेंगे बेल्जियम। बेल्जियम का सर्वोच्च सम्मान है ऑर्डर ऑफ द क्राउन. क्या नाम है इसका? Order of the crown. Mexico का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, इसका नाम है the order of Aztec eagle, ठीक है। फिर है जापान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, इसका नाम है order of the rising sun, ठीक है। जापान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान का नाम क्या है? Order of the rising sun. देखिए अगली स्लाइड यहाँ पर है प्रमुख संस्थानों की सदस्य संख्या की। सबसे पहले बात करेंगे संविधान सभा की। गठन के समय 389 सदस्य थे इसके, ठीक है। दो सौ बानवे प्रांतों से, तिरानवे देसी रियासत से और चार कमिश्नरी क्षेत्रों से, ठीक है। स्वतंत्रता के बाद भारतीय संविधान सभा की सीटों की संख्या घटकर दो सौ निन्यानवे रह गई, क्योंकि नब्बे नब्बे सीटें पाकिस्तान की संविधान सभा में चली गई। अगला है लोकसभा। अधिकतम सदस्य संख्या पाँच सौ बावन सदस्य, ठीक है। 530 राज्यों से, 20 केंद्र शासित प्रदेश से और दो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत, ठीक है। वर्तमान में पाँच सौ पैंतालीस, पाँच सौ पैंतालीस सीटें हैं। शेष सात सीटें पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर के लिए निर्धारित हैं। राज्यसभा अधिकतम सदस्य संख्या 250, 238 राज्य से 12 राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत। वर्तमान में संख्या कितनी है? 245। इसके बाद विधानसभा अधिकतम सदस्य संख्या 500, सर्वाधिक 404 उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। इसके बाद दो सौ चौरानवे पश्चिम बंगाल में, फिर महाराष्ट्र में दो सौ अट्ठासी, उसके बाद बिहार में 243। इसके बाद बात करेंगे विधानसभा। न्यूनतम सदस्य संख्या 60 सदस्य है, ठीक है, 60 सदस्य। इसके कुछ अपवाद भी हैं, ठीक है। 60 से कम सदस्य वाली विधानसभाएं कौन सी हैं? देखिए गोवा 40 सीटें हैं, मिजोरम में 40 हैं, सिक्किम में 32 हैं और पुडुचेरी में 33 सीटें हैं। बात करेंगे विधान परिषद की। अधिकतम सदस्य संख्या राज्य विधानसभा के सदस्यों का एक तिहाई हिस्सा होती है, ठीक है। विधान परिषद न्यूनतम सदस्य सदस्य वाले न्यूनतम सदस्य संख्या, ठीक है, न्यूनतम सदस्य संख्या विधान परिषद में 40 सदस्य विधान परिषद वाले राज्य कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना एवं कर्नाटक, ठीक है। अब बात करेंगे उच्चतम न्यायालय में कुल न्यायाधीशों की संख्या। संख्या है चौंतीस, एक मुख्य न्यायाधीश और तैंतीस न्यायाधीश हैं इसके, ठीक है, अन्य न्यायाधीश। लोकसभा में सर्वाधिक सदस्य वाला राज्य कौन सा है? तो यह है उत्तर प्रदेश। कितनी सीटें हैं? अस्सी।
लोकसभा में न्यूनतम सदस्य वाले राज्य देखिए, एक एक सदस्य मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और सभी केंद्र शासित प्रदेश, दिल्ली, दादर नागर हवेली व दमन द्वीप को छोड़कर। राज्यसभा में सर्वाधिक सदस्य वाला राज्य, राज्यसभा में सर्वाधिक सदस्य वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, सदस्य हैं इकतीस, ठीक है। राज्यसभा में न्यूनतम सदस्य वाले राज्य हैं, न्यूनतम सदस्य वाले राज्य देखिए गोवा, नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और पुडुचेरी। सदस्य संख्या कितनी है? एक। आठवीं अनुसूची में भाषाओं की संख्या कितनी है? तो यह है बाईस। मूल संविधान में चौदह भाषाएं थीं, बाद में अलग अलग समय पर इसमें अन्य भाषा शामिल की गई। गणपूर्ति देख लेते हैं एक बार। गणपूर्ति के लिए आवश्यक सदस्य संख्या लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद की बात कर रहा है। सदन की कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस होना चाहिए। कितना? एक बटे दस। अब हम बात करेंगे प्रमुख आयोग समितियों की, ठीक है, इनके तथ्य देखेंगे। पहला है सरदार स्वर्ण सिंह समिति उन्नीस सौ छिहत्तर। देखिए इसका मुख्य तत्व क्या है, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा मूल कर्तव्यों का समावेश किया इसने, ठीक है। अगला है सरकारिया आयोग उन्नीस सौ तिरासी, इसका संबंध है केंद्र राज्य संबंधों पर अनुशंसा से। नेक्स्ट है धर आयोग उन्नीस सौ सैंतालीस से अड़तालीस, एस के धर, ठीक है। राज्यों का पुनर्गठन भाषा के आधार पर नहीं होना चाहिए, ये इससे संबंधित है। फिर है जेबीपी समिति उन्नीस सौ अड़तालीस। देखिए जे का मतलब है जवाहरलाल नेहरू, बी का मतलब है वल्लभ भाई पटेल और पी का मतलब है पट्टाभी सीतारामैया, ठीक है, ये इसके सदस्य थे। राज्यों का पुनर्गठन देश की सुरक्षा, एकता व आर्थिक समृद्धि के आधार पर किया जाए, ये इसका उद्देश्य था। अगला है राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ छप्पन, सैयद फजल अली, हृदयनाथ कुंजरू, के एम पटिक्कर इसके सदस्य थे। इसका मुख्य प्रमुख तत्व क्या है? राज्यों के गठन के लिए भाषा को आधार बनाया गया, इसी के आधार पर राज्य पुनर्गठन अधिनियम बनाया गया। फिर है लोक लेखा समिति, कुल सदस्य होते हैं इसमें बाईस, पंद्रह होते हैं लोकसभा के, सात राज्यसभा से। इसका मुख्य कार्य है भारत के लोक लेखा तथा सीएजी के प्रतिवेदन का निरीक्षण करना। इसके बाद है प्राकलन समिति, कुल सदस्य हैं तीस और सभी लोकसभा के हैं ये, ठीक है। प्रशासनिक दक्षता एवं मितव्ययिता बढ़ाने के लिए वैकल्पिक नीतियों का सुझाव तथा संसद में प्राकलन के लिए सुझाव देना इसका उद्देश्य है। इसके बाद आती है संयुक्त संसदीय समिति, लोकसभा व राज्यसभा के सदस्य इसके अंदर होते हैं, यह एक तथर्थ समिति है। कोठारी आयोग की बात करेंगे, उन्नीस सौ छिहत्तर, डी एस कोठारी अध्यक्ष थे। भारतीय उच्च सिविल सर्विसेज में भर्ती परीक्षा तथा भर्ती संबंधी नीति व विधि इसमें बतलाई गई हैं। इसके बाद आता है दोस्तों नियोगी आयोग, ठीक है।
उन्नीस सौ छियालीस के सी नियोगी अध्यक्ष थे इसके। आर्थिक नियोजन के लिए मंत्रिपरिषद के प्रति उत्तरदायी संगठन की अनुशंसा इसका मुख्य तत्व है। फिर है बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ छप्पन से सत्तावन, त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं के गठन की संस्तुति की इसने। फिर आता है बी एम ताराकुंड समिति का नाम उन्नीस सौ चौहत्तर वाली। चुनाव सुधार, मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष करना, चुनाव प्रचार में सरकारी धन एवं तंत्र का उपयोग ना करना आदि अनुशंसा इसने की। इसके बाद है पुंछी आयोग, मदन मोहन पुंछी है, 2007 की बात है। केंद्र राज्य संबंध के विषय की अनुशंसाएं की इसने। फिर है द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग 2005, अध्यक्ष हैं वीरप्पा वीरप्पा मोइली। वीरप्पा मोइली ने 2009 में अध्यक्ष पद से त्यागपत्र दिया, उसके बाद बी रामचंद्रन इसके अध्यक्ष बने। अब देखिए अगला यहाँ पर स्लाइड आ रही है, राष्ट्रपति द्वारा चयनित पदाधिकारी, यानी कि राष्ट्रपति किस किस का चयन करता है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से देखिएगा इसको, यहाँ से आपको बहुत कुछ क्लियर होगा। सबसे पहले देखिए प्रधानमंत्री की बात करेंगे, लोकसभा में बहुमत दल का नेता होता है ये। निर्वाचन संबंधी अनुच्छेद है पिचहत्तर। इस प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए 25 वर्ष, ठीक है। और इसको शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति, और प्रधानमंत्री अपना राष्ट्र त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है, ठीक है। अगला है मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय का, संबंधित अनुच्छेद है 124। निर्वाचन संबंधित अनुच्छेद है 124 फर्स्ट। अधिकतम आयु होती है मुख्य न्यायाधीश बनने की पैंसठ वर्ष, ठीक है। अधिकतम सॉरी पैंसठ वर्ष की अधिकतम आयु है, ठीक है। और राष्ट्रपति इसको शपथ दिलाता है, ठीक है। और मुख्य न्यायाधीश त्यागपत्र किसे देता है? राष्ट्रपति को। अगला आता है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, ठीक है। निर्वाचन संबंधित अनुच्छेद है 124 फर्स्ट। अधिकतम आयु है बासठ वर्ष, यानी कि बासठ वर्ष के बाद ये रिटायर्ड हो जाते हैं, सेवानिवृत्त हो जाते हैं, ठीक है। शपथ इनको ग्रहण कराते हैं राष्ट्रपति, और ये अपना त्यागपत्र भी राष्ट्रपति को ही देते हैं, ठीक है। इसके बाद आते हैं राज्यपाल, अनुच्छेद है इनका संबंधित एक सौ तिरपन, निर्वाचन संबंधित अनुच्छेद है 155, और राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए आपकी 35 वर्ष, ठीक है। शपथ ग्रहण एच सी के मुख्य न्यायाधीश इसको शपथ ग्रहण कराते हैं और राज्यपाल अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है, ध्यान रखना इसको। चलिए अगला है मुख्य चुनाव आयुक्त, निर्वाचन संबंधित अनुच्छेद है 324 सेकंड, अधिकतम आयु है पैंसठ वर्ष, ठीक है। मुख्य चुनाव आयुक्त को शपथ दिलवाते हैं राष्ट्रपति और ये अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को ही देते हैं, ठीक है। फिर आते हैं भारत के महान्यायवादी, अनुच्छेद संबंधित है छिहत्तर और निर्वाचन संबंधित अनुच्छेद भी छिहत्तर ही है। अधिकतम आयु है पैंसठ वर्ष और ये अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं। फिर हैं अध्यक्ष लोक सेवा आयोग के, अनुच्छेद है संबंधित 315, अधिकतम उम्र है उम्र है पैंसठ वर्ष और ये अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं, ठीक है।
इसके बाद आते हैं लोक सेवा आयोग के सदस्य। अनुच्छेद है संबंधित 315, अधिकतम आयु है पैंसठ वर्ष, ठीक है, और ये अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब हम बात करेंगे वित्त आयोग के अध्यक्ष की। अनुच्छेद संबंधित है 280, उम्र है इनकी अधिकतम पैंसठ वर्ष और ये अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं। इसके बाद बात करेंगे प्रोटेम स्पीकर की, ठीक है, ये राष्ट्रपति के द्वारा इनको शपथ दिलवाई जाती है, ठीक है, इतना ही यहाँ पर इनके बारे में बतलाया गया है। अगली स्लाइड में आयोग व उनके मुख्यालय बताए गए हैं। देखिए, पहला है राष्ट्रीय हरित न्यायालय अधिकरण, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है, गठन हुआ 2010 में और ये एक न्याय की संस्था है। फिर है इसके बाद दूसरा राष्ट्रीय न्याय अकादमी, मुख्यालय है भोपाल में, गठन वर्ष है उन्नीस सौ तिरानवे और ये वैधानिक संस्था है। फिर है राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नालसा, मुख्यालय नई दिल्ली में इसका, ठीक है, एक याद रखना है आपको केवल भोपाल, बाकी देखिए सबके मुख्यालय नई दिल्ली में ही है, ठीक है। तो राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण इसकी स्थापना हुई, यानी गठन वर्ष है, गठन हुआ उन्नीस सौ पंचानवे, ये एक संस्थागत संस्थागत संस्था है, ठीक है। फिर आता है केंद्रीय सैन्य न्याय प्राधिकरण, मुख्यालय नई दिल्ली, न्याय की संस्था है ये। फिर आता है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, मुख्यालय नई दिल्ली, पुनर्गठन हुआ इसका 2004 में, संवैधानिक निकाय है ये। इसके बाद बात करेंगे राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की, मुख्यालय नई दिल्ली, 2004 में पुनर्गठन हुआ, संवैधानिक निकाय है ये। फिर बात करेंगे नीति आयोग की, मुख्यालय नई दिल्ली, गठन वर्ष है 2015, योजना आयोग के स्थान पर आया है ये, ध्यान रखिएगा, गैर संवैधानिक निकाय है ये, ठीक है, गैर संवैधानिक निकाय है नीति आयोग। वित्त आयोग की बात करें, मुख्यालय नई दिल्ली में है, उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी का गठन किया गया, अर्ध न्यायिकी और संवैधानिक निकाय है ये, कौन? वित्त आयोग। बात करेंगे मानव अधिकार आयोग की, मुख्यालय नई दिल्ली में है, गठन वर्ष है उन्नीस सौ तिरानवे, अनुशासन अनुशंसात्मक निकाय है ये। फिर आता है राष्ट्रीय महिला आयोग, मुख्यालय नई दिल्ली में है, गठन वर्ष है उन्नीस सौ बानवे, स्वायत्तता वैधानिक वैधानिक निकाय है ये, ठीक है। फिर आता है राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, मुख्यालय नई दिल्ली में है, गठन वर्ष 2007, ये एक वैधानिक निकाय है, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की, मुख्यालय नई दिल्ली और उन्नीस सौ तिरानवे में गठन किया गया, वैधानिक निकाय है ये। फिर आता है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, मुख्यालय नई दिल्ली में है, उन्नीस सौ तिरानवे में गठन हुआ, गठन वैधानिक निकाय के रूप में अब संवैधानिक निकाय है ये।
फिर है केंद्रीय सूचना आयोग, मुख्यालय नई दिल्ली में है, गठन वर्ष है 2005, ठीक है, वैधानिक निकाय है ये। फिर आता है परिसीमन आयोग, मुख्यालय नई दिल्ली, चार बार गठित हो चुका है और स्वायत्तता निकाय है ये। फिर है विधि आयोग, मुख्यालय नई दिल्ली, गैर वैधानिक परामर्शी निकाय है ये। फिर आता है अंतर्राज्यीय परिषद, मुख्यालय नई दिल्ली, गठन वर्ष 1990, संवैधानिक निकाय है दोस्तों ये। इसके बाद है इंपॉर्टेंट निर्वाचन आयोग, मुख्यालय नई दिल्ली और गठन वर्ष है 1950, ठीक है, संवैधानिक निकाय है। आपको केवल यहाँ पर एक याद रखना है, भोपाल वाला, कौन सा, ये रहा राष्ट्रीय न्याय अकादमी, ये इसका मुख्यालय भोपाल में है। बाकी जितने भी हमने पढ़े हैं सभी नई दिल्ली में हैं, अधिकतर, अधिकतर नहीं सभी, देखिए सब नई दिल्ली में है मुख्यालय। देखिए अगली स्लाइड में क्या बताया गया है, सर्वाधिक राज्यसभा सीटों वाले पांच राज्य अवरोही क्रम में। तो सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में इकतीस, उसके बाद तम, उसके बाद महाराष्ट्र उन्नीस, फिर है तमिलनाडु अठारह, पश्चिम बंगाल सोलह, फिर बिहार सोलह, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे सर्वाधिक लोकसभा सीटों वाले पांच राज्य अवरोही क्रम में। तो सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें हैं उत्तर प्रदेश में, कितनी, अस्सी। इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है महाराष्ट्र, जिसमें अड़तालीस हैं सीटें, फिर पश्चिम बंगाल बयालीस सीटें, बिहार चालीस और तमिलनाडु में उनतालीस। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ रहे हैं हम, ध्यान रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। अब बात करेंगे सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाले राज्य पांच अवरोही क्रम में। अवरोही का मतलब होता है बड़े से छोटा, सबसे बड़ा, फिर उसके बाद फिर छोटा, फिर और छोटा, फिर बिल्कुल छोटा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा की हैं चार सौ तीन सीटें, पश्चिम बंगाल में दो सौ चौरानवे, महाराष्ट्र में दो सौ अट्ठासी, बिहार में दो सौ तैंतालीस, इसके बाद तमिलनाडु में दो सौ चौंतीस, ठीक है। समान सीटों वाली विधानसभाएं इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है। देखिए हरियाणा व छत्तीसगढ़ में विधानसभा की सीटें समान हैं नब्बे। मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश में विधानसभा की समान सीटें हैं कितनी, साठ। गोवा और मिजोरम में कितनी है, चालीस विधानसभा की सीटें, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक फैक्ट दिया गया है, जम्मू कश्मीर विधानसभा में कुल सीटों की संख्या एक सौ चौदह है, जिनमें से चौबीस सीटें पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर पीओके के लिए रिक्त रखी गई हैं। इसलिए वर्तमान में जम्मू कश्मीर विधानसभा के कुल निर्वाचन आयोग की सीटें नब्बे हैं। कितनी, नब्बे। विभिन्न राज्यों की विधान परिषदों की सदस्यों की संख्या अवरोही क्रम में, तो देखिए सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में सौ, इसके बाद महाराष्ट्र में अठहत्तर, बिहार में पिचहत्तर, कर्नाटक में पिचहत्तर, फिर आंध्र प्रदेश में अंठावन, फिफ्टी एट और तेलंगाना में फोर्टी थ्री, ठीक है, ध्यान रखिएगा। भारत का सबसे कम पंजीकृत मतदाताओं की संख्या वाला संसदीय क्षेत्र कौन सा है? तो ये है बनेज जूनागढ़ संसदीय क्षेत्र, राजस्थान, ठीक है।
सबसे अधिक पंजीकृत मतदाताओं वाली संख्या वाला संसदीय क्षेत्र कौन सा है? तो ये है उन्नाव, उत्तर प्रदेश। सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? तो ध्यान रखिएगा, सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र है लक्षद्वीप। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र ये है लक्षद्वीप, ठीक है, तीन हजार उनतालीस किलोमीटर। देखिए, अब तक भारत में तीन बार संसद की संयुक्त बैठक आयोजित हो चुकी है, ठीक है। तो पहली हुई है दहेज प्रतिबंध विधेयक 1959 में, तत्कालीन प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। द्वितीय बैठक हुई बैंकिंग सेवा आयोग विधेयक 1977 में और तत्कालीन प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। तृतीय बैठक हुई आतंक निवारक अध्यादेश पोटा के विरुद्ध 2002 में, प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। देखिए, सुशासन 2019 में बड़े राज्यों की रैंकिंग यहाँ बताई गई है। तो सुशासन सूचकांक 2019 में पहले स्थान पर रहा तमिलनाडु। आपको केवल यहाँ पर याद रखना है चार, शुरू के चार, तमिलनाडु, दूसरे पे महाराष्ट्र, तीसरे पे कर्नाटक, चौथे पे छत्तीसगढ़ और सबसे अंतिम स्थान रहा दोस्तों झारखंड का, ठीक है। और यदि आप बाकी के पढ़ना चाहते हैं तो आप इसका स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। देखिए, अगली स्लाइड में वेतन आयोग के बारे में बात की गई है, पे कमीशन। प्रथम वेतन आयोग अध्यक्ष थे श्रीनिवास वरदाचार्य, ठीक है। नियुक्ति वर्ष है 1946, इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी 1947 में। द्वितीय वेतन आयोग के अध्यक्ष रहे दोस्तों जगन्नाथ दास, नियुक्ति वर्ष 1957, इन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की 1959 में। फिर आता है तृतीय वित्त वेतन आयोग, सॉरी तृतीय वेतन आयोग अध्यक्ष रघुवीर दयाल, नियुक्ति वर्ष है उन्नीस सौ सतहत्तर, सॉरी उन्नीस सौ सत्तर और रिपोर्ट प्रस्तुत की 1973 में इन्होंने। चतुर्थ वेतन आयोग है, इनके अध्यक्ष हैं पी एन सिंघल, नियुक्ति वर्ष है उन्नीस सौ तिरासी, रिपोर्ट प्रस्तुति वर्ष है उन्नीस सौ छियासी। फिर आता है पंचम वेतन आयोग, अध्यक्ष हैं एस रत्नावेल पांडियान, नियुक्ति वर्ष है उन्नीस सौ चौरानवे, इन्होंने अपनी रिपोर्ट पेश की उन्नीस सौ संतानवे में। छठा वेतन आयोग अध्यक्ष हैं जस्टिस बी एन श्रीकृष्णा, नियुक्ति वर्ष है 2006 और 2008 में रिपोर्ट प्रस्तुत की। फिर आता है सातवां वेतन आयोग, अध्यक्ष हैं अशोक कुमार माथुर, नियुक्ति वर्ष है 2004 और 2015 में इन्होंने अपनी रिपोर्ट पेश की है। देखिए अगली स्लाइड में लोकसभा, राज्यसभा एवं विधानसभा एवं विधान परिषद एक दृष्टि में यहाँ पर बतलाए गए हैं आपको, एक दृष्टि में आप इनको यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं। तो देखिए मैं इसको जूम करता हूँ थोड़ा सा, जिससे कि आपको क्लियर दिखाई दे।
देखिए, अधिकतम संख्या के आधार पर लोकसभा में पाँच सौ बावन दो सौ तीस राज्यों से प्लस 20 केंद्र शासित प्रदेश और दो राष्ट्रपति द्वारा नामित होते हैं लोकसभा में अधिकतम सदस्य। राज्यसभा की बात करें तो 250 यहाँ पर सीटें हैं, यानी कि सदस्य हैं 238 राज्यों से व केंद्र शासित प्रदेश से और 12 राष्ट्रपति नामित करता है। विधानसभा में है कुल सीटें 500 500 ठीक है, अधिकतम सीटें हैं जी विधानसभा में। न्यूनतम 60 सदस्य, परंतु कुछ राज्य इसके अपवाद हैं। और विधान परिषद में राज्य विधानसभा के सदस्य का एक तिहाई हिस्सा। इसके बाद करेंगे वर्तमान संख्या की, तो देखिए लोकसभा में वर्तमान संख्या है 545, 524 राज्यों से, 19 केंद्र शासित प्रदेश से और दो राष्ट्रपति द्वारा नामित है इसमें। वर्तमान संख्या में आगे बात करेंगे राज्यसभा की, देखिए निशान लगा देता हूं मैं, 245 सीटें हैं, 225 राज्यों से, 8 केंद्र शासित प्रदेश से और 12 राष्ट्रपति द्वारा नामित है इसमें, ठीक है। विधान परिषद को देखते हैं, मात्र छह राज्यों में विधान परिषद है, इनके नाम है उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब बात करेंगे सर्वाधिक सदस्य संख्या वाले राज्य, तो देखिए लोकसभा में सबसे ज्यादा सीटें हैं उत्तर प्रदेश की, कितनी? 80। राज्यसभा में सबसे ज्यादा सीटें हैं उत्तर प्रदेश की, कितनी? 31। और विधानसभा में सर्वाधिक सदस्य संख्या वाले राज्य हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश एवं बिहार, ठीक है। वहीं हम यदि बात करें विधान परिषद की तो उत्तर प्रदेश में 100 सीटें हैं, सर्वाधिक सदस्य संख्या वाला राज्य है ये। महाराष्ट्र में 78 हैं और बिहार में 75। अब बात करेंगे न्यूनतम सदस्य वाले राज्यों की, न्यूनतम सदस्य संख्या वाले राज्य देखिए नागालैंड, गोवा, सॉरी गोवा, नागालैंड, सिक्किम एवं सभी केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को छोड़कर मात्र एक एक सीट है यहाँ पर, ठीक है। न्यूनतम की बात हो रही है ना, एक एक सीट है। मैं इसको क्लियर कर देता हूं। अब देखिए, और देखिए, अब राज्यसभा की बात करेंगे न्यूनतम सदस्य संख्या वाले राज्यों की, गोवा, पुडुचेरी एवं सभी पूर्ववर्ती राज्य असम को छोड़कर सब में एक एक सीट है, मात्र एक एक सीट है, ठीक है। अब हम बात करेंगे विधानसभा की। गोवा, मिजोरम में चालीस चालीस सीटें हैं, सिक्किम में बत्तीस और पुडुचेरी में तीस। हम बात कर रहे थे न्यूनतम सदस्य संख्या वाले राज्यों से, ठीक है। और विधान परिषद की बात करें तो न्यूनतम न्यूनतम सदस्य संख्या यहाँ पर कितनी? 43। देखिए एक स्लाइड है, प्रकार कैसे हैं। लोकसभा अस्थायी सदन है, ठीक है, राज्यसभा स्थायी सदन है, विधानसभा अस्थायी सदन है और विधान परिषद स्थायी सदन है। नोट समाप्त किया जा सकता है परंतु विघटित नहीं किया जा सकता, किसको? विधान परिषद को। अगला पॉइंट देखिए, संबंधित अनुच्छेद। लोकसभा का अनुच्छेद है गठन का अनुच्छेद इक्यासी, राज्यसभा का है अनुच्छेद अस्सी, विधानसभा का है भाग छह अनुच्छेद 168 से 212, ठीक है। और विधान परिषद का गठन से अनुच्छेद है कितना? अनुच्छेद 169 के तहत संसद को किसी राज्य में विधान परिषद को स्थापित करने और समाप्त करने का अधिकार है। हम इस पॉइंट को पढ़ रहे थे, ठीक है, ध्यान रखिए इस वाले को फिर, ठीक है। देखिए लोकसभा सदस्य हेतु आयु बता रहा है। लोकसभा में यदि आपको सदस्यता चाहिए तो आपकी न्यूनतम आयु होनी चाहिए 25 वर्ष। राज्यसभा में न्यूनतम आयु कितनी है? 30 वर्ष आवश्यक है यदि राज्यसभा का सदस्य बनना है। और विधान परिषद के लिए कितनी? 25 वर्ष, ठीक है। और वहीं विधान सॉरी विधानसभा थी ये तीसरी वाली विधानसभा है ये 25 वर्ष। और विधान परिषद के लिए कितनी होनी चाहिए? न्यूनतम आयु 30 वर्ष होना चाहिए। देखिए दोस्तों अगली स्लाइड में भारत के प्रमुख पद अधिकारी एक दृष्टि में दिए गए हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर बात होगी राष्ट्रपति की। राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद है 52 और राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी अनुच्छेद कौन सा है? तो निर्वाचन संबंधी अनुच्छेद है चौवन। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु आपको चाहिए 35 वर्ष, ठीक है। अधिकतम आयु यहाँ पर बतलाई गई नहीं है, ठीक है। शपथ ग्रहण करवाता कौन है राष्ट्रपति को? तो राष्ट्रपति को शपथ ग्रहण करवाता है दोस्तों एससी यानी कि सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। त्यागपत्र संबोधित करता है तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है। चलिए अब बात करेंगे उपराष्ट्रपति की। अब उपराष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद है तिरसठ और इसके निर्वाचन से संबंधित अनुच्छेद है छियासठ। न्यूनतम आयु है 35 वर्ष राष्ट्रपति बनने के लिए। और राष्ट्रपति को शपथ कौन ग्रहण करवाता है? तो राष्ट्र सॉरी उपराष्ट्रपति को शपथ कौन ग्रहण करवाता है? राष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करता है? आंसर है राष्ट्रपति को। देखिए लाइन यहाँ पर लिखिए, नोट क्या है। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल हैं। इंपॉर्टेंट है ये लाइन, ध्यान रखिएगा। राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, जबकि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में केवल संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं। अब हम बात करेंगे अन्य पदाधिकारियों की, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा दोस्तों, जैसे जैसे हम इस पेज को ऊपर की ओर बढ़ाएंगे तो आपको ये नजर नहीं आएगा, ठीक है। तो मैं आपको ध्यान से सुनिएगा इसको, ठीक है। यहाँ तक तो हम पढ़ लेंगे, नजर आएगा ये सब, लेकिन फिर बाद में ये नजर नहीं आएगा जब ऊपर पढ़ेंगे, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। अब ध्यान से सुनिए, देखिए बात करते हैं लोकसभा अध्यक्ष की। संबंधित अनुच्छेद है 89, निर्वाचन से संबंधित अनुच्छेद कितना है इसका? 93। न्यूनतम आयु है 25 वर्ष। सॉरी देखिए संबंधित अनुच्छेद 89, निर्वाचन से संबंधित अनुच्छेद 93, न्यूनतम आयु 25 वर्ष, किसकी? लोकसभा अध्यक्ष की। निर्वाचन या चयन कैसा होता है इसका? देखिए लोकसभा सदस्यों के मतदान द्वारा होता है। शपथ ग्रहण कौन करवाता है इसको? लोकसभा अध्यक्ष को। तो लोकसभा सदस्य के रूप में पहले ही शपथ ग्रहण कर लेते हैं और त्यागपत्र ये देता है अपना उपाध्यक्ष को, यानी कि लोकसभा के उपाध्यक्ष को। अब हम बात करेंगे लोकसभा के उपाध्यक्ष की। निर्वाचन से संबंधित अनुच्छेद है 93, न्यूनतम आयु है इसकी 25 वर्ष, ठीक है। लोकसभा का यदि आपको उपाध्यक्ष बनना है तो न्यूनतम आयु है 25 वर्ष। निर्वाचन या चयन लोकसभा सदस्यों द्वारा मतदान के द्वारा होता है, ठीक है। शपथ ग्रहण कौन करवाता है लोकसभा अध्यक्ष उपाध्यक्ष को? तो लोकसभा सदस्य के रूप में ही पहले ही शपथ ग्रहण कर लेते हैं ये। और लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको देगा? अध्यक्ष को, यानी कि लोकसभा के अध्यक्ष को। अब हम बात करेंगे लोकसभा के सदस्य की, ठीक है। लोकसभा का सदस्य न्यूनतम आयु है इसकी 25 वर्ष। निर्वाचन या चयन कैसे होता है? जनता द्वारा प्रत्यक्ष चुनाव से। लोकसभा का अध्यक्ष को शपथ ग्रहण कौन करवाता है? राष्ट्रपति, ठीक है। इसके बाद आता है उपसभापति, इसके बाद आता है उपसभापति, ठीक है। देखिए न्यूनतम आयु है 30 वर्ष इसकी। और देखिए निर्वाचन या चयन कैसे होता है? राज्यसभा सदस्य के रूप में पहले ही शपथ ग्रहण करता है। शपथ ग्रहण कौन करवाता है? तो राज्यसभा सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण करता है ये, और अपना त्यागपत्र सभापति को देता है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे राज्यसभा सदस्य की। देखिए संबंधित अनुच्छेद है 80, न्यूनतम आयु कितनी है? 30 वर्ष, ठीक है। अब ये क्या है? देखिए अब आपको यहाँ ऊपर नजर नहीं आएगा ये क्या था, ठीक मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। निर्वाचन चयन है ये, ठीक है। क्या है? निर्वाचन चयन। तो राज्य विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा मतदान होता है इसका। शपथ कौन ग्रहण करवाता है राज्यसभा सदस्य को? तो राज्यसभा के सभापति अथवा उपसभापति के द्वारा, और ये अपना त्यागपत्र सभापति को संबोधित करते हैं। इसके बाद बात करेंगे मुख्यमंत्री की। इनका निर्वाचन से संबंधित अनुच्छेद है 164। मुख्यमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु है 25 वर्ष, ठीक है। और इनका निर्वाचन या निर्वाचन या फिर चयन कैसे होता है? राज्यपाल की नियुक्ति पर। मुख्यमंत्री को शपथ कौन ग्रहण करवाता है? राज्यपाल। और मुख्यमंत्री अपना त्यागपत्र किसको देते हैं? राज्यपाल को। अगला है दोस्तों विधानसभा सदस्य। निर्वाचन संबंधित अनुच्छेद है इसका 170। विधानसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए 25 वर्ष। चयन कैसे होता है? जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचन से, ठीक है। विधानसभा सदस्य को शपथ कौन दिलवाता है? राज्यपाल। और विधानसभा सदस्य अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करता है? विधानसभा अध्यक्ष को, ठीक है। नेक्स्ट है विधान परिषद सदस्य। विधान परिषद सदस्य के निर्वाचन संबंधित अनुच्छेद है 173, न्यूनतम आयु है 30 वर्ष। चयन कैसे होता है? अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन के द्वारा इसका चयन होता है। विधान परिषद सदस्य को शपथ कौन दिलवाता है? राज्यपाल। और विधान परिषद का सदस्य अपना त्यागपत्र किसको देता, संबोधित करता है? सभापति को, ठीक है। देखिए लास्ट में नोट एक लाइन लिखी है, उपयुक्त सभी पदों में अधिकतम आयु निश्चित नहीं की गई है, ठीक है। अधिकतम आयु कहीं निश्चित नहीं की गई, इस बात को ध्यान रखिएगा।
ब्रिटेन का संविधान, अगली स्लाइड में ब्रिटेन के संविधान के बारे में बतलाया गया है। देखिए, राज्य अध्यक्ष वंश परंपरा के आधार पर होता है। आलिखित संविधान चार्टर्ड लॉर्ड्स अधिनियम एवं रीति रिवाज पर परंपराओं पर आधारित है। दो सदन, हाउस ऑफ लॉर्ड यानी कि उच्च सदन और हाउस ऑफ कॉमन्स यानी कि ये निम्न सदन है यहाँ का। सम्राट कार्यपालिका का नाम मात्र प्रमुख होता है, जबकि वास्तविक प्रमुख प्रधानमंत्री होता है। कहाँ पर? ब्रिटेन में। अब बात करेंगे अमेरिका के संविधान की। अमेरिका का संविधान अध्यक्षीय एवं संघात्मक शासन प्रणाली है यहाँ पर। राष्ट्रपति एक राष्ट्रपति ही राज्य एवं कार्यपालिका का प्रमुख होता है। दोहरी नागरिकता तथा स्वतंत्रता स्वतंत्र न्याय न्यायपालिका है यहाँ। संघ एवं राज्यों का अलग संविधान है। संसद के दो सदन हैं, प्रतिनिधि सभा और दूसरी है सीनेट। ठीक है, अविनाशी राज्यों का अविनाशी संघ कहा जाता है इसको। ठीक है, अविनाशी संघ है ये। अब बात करेंगे जर्मनी के संविधान की। वर्तमान संविधान वर्ष उन्नीस सौ उनचास में निर्मित व परावर्तित है ये। संघीय शासन एवं संसदीय शासन प्रणाली है यहाँ पर। राष्ट्रपति नाम मात्र का प्रमुख तथा वास्तविक प्रमुख यहाँ पर चांसलर होता है। कहाँ? जर्मनी में। द्विसदनात्मक बुंदेशस्त्र व बुंदेस्टांग उच्च एवं निम्न सदन है यहाँ के दो ही। ठीक है, अगला स्लाइड है फ्रांस का संविधान। वर्ष 1958 में पंचम गणराज गणराज्य तथा एकात्मक है ये। संसदीय व अध्यक्षीय शासन प्रणाली का मिश्रण है फ्रांस का संविधान। द्विसदनात्मक नेशनल असेंबली ये है यहाँ का निम्न सदन और सीनेट उच्च सदन है। राष्ट्रपति राज्य एवं शासन दोनों का प्रमुख होता है फ्रांस में। अब बात करेंगे दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। दक्षिण अफ्रीका का संविधान वर्ष 1997 में नया संविधान बना यहाँ पर। एकात्मक शासन व्यवस्था है। राष्ट्रपति शासन एवं राज्य दोनों का अध्यक्ष है। द्विसदनात्मक है ये। नेशनल असेंबली निम्न सदन है यहाँ पर और नेशनल काउंसिल उच्च सदन है। अगला अब देखेंगे, बात करेंगे चीन के संविधान से बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट की। वर्ष 1982 में चौथा संविधान लागू हुआ यहाँ। संसद एक सदनीय है जिसका नाम है नेशनल पीपल कांग्रेस। विधायिका ही सभी उच्च पद अधिकारियों को नियुक्त करती है चीन में। एकात्मक शासन प्रणाली है। प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान होता है, राज्य का नहीं। ठीक है, चीन की बात कर रहे हैं। अब बात करेंगे कनाडा के संविधान की।
संघीय शासन शासन का प्रमुख गवर्नर ब्रिटिश महारानी द्वारा नियुक्त किया जाता है, ठीक है। शक्तियों का वितरण चार सूचियों में है। द्विसदनात्मक है, निम्न सदन है हाउस ऑफ कॉमन्स और उच्च सदन है सीनेट। प्रांतों का प्रमुख डिप्टी गवर्नर होता है यहाँ पर, कहाँ पर? कनाडा में। देखिए इंपॉर्टेंट स्लाइड आई है, संसद की प्रमुख समितियों के बारे में बतलाया गया है, ठीक है। शुरू करेंगे, पहले देखेंगे हम वित्तीय समितियों को। किसे? वित्तीय समिति। तो पहली है लोक लेखा समिति, समिति का नाम है लोक लेखा। देखिए सदस्य संख्या देखिए, इसमें सदस्य संख्या लोकसभा के पंद्रह सदस्य चुने जाते हैं तथा राज्यसभा के सात सदस्य यहाँ पर चुने जाते हैं। किसमें? लोकसभा में, लोक सेवा समिति में, ठीक है। पंद्रह किसके? लोकसभा के और सात राज्यसभा के यहाँ पर चुने जाते हैं। संख्या है ये सदस्यों की। अब अब बात करेंगे सदस्यों का निर्वाचन। देखिए ये रहा, अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली से एकल संक्रमणीय मत के आधार पर सदस्यों का निर्वाचन होता है। लोक लेखा समिति का कार्य क्या है? तो कार्य ये रहा, विभिन्न मंत्रालयों के व्यय एवं सीएजी के प्रतिवेदन पर विचार करना। दूसरी देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है आपकी प्राकलन समिति। यहाँ पर केवल लोकसभा के सदस्य होते हैं और इनकी संख्या संख्या कितनी है? तीस है, ठीक है। प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तीस, और सभी के सभी लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन देखिए, अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली से एकल संक्रमणीय मत के आधार पर होता है इनका निर्वाचन। कार्य क्या है? धन प्राकलनों में निहित नीति के अनुरूप व्यय की जांच करना। नेक्स्ट है सार्वजनिक उपक्रम समिति। सदस्य संख्या देखिए, पंद्रह होते हैं लोकसभा के और सात होते हैं यहाँ पर राज्यसभा के सदस्य, यानी कि कुल मिला के कितने हो गए? बाईस, ठीक है। और बाईस ही लोक लेखा समिति में थे, ठीक है। अब देखिए सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता है। तो सार्वजनिक उपक्रम समिति के सदस्यों का निर्वाचन ये रहा, देखिए आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली से एक संक्रमणीय मत के आधार पर। कार्य क्या है? सार्वजनिक प्रतिष्ठानों के लेखा एवं प्रतिवेदनों की समीक्षा तथा संवीक्षा करना इसका कार्य है। अब बात करेंगे हम सदन की समिति की, ठीक है, सदन की समिति की। तो पहली आती है कार्य मंत्रणा समिति। सदस्य संख्या देखिए, लोकसभा में अध्यक्ष सहित पंद्रह और राज्यसभा में सभापति सहित ग्यारह सदस्य इसके अंदर होते हैं, ठीक है। सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता है? ये रहा निर्वाचन। लोकसभा अध्यक्ष एवं राज्यसभा सभापति अपने सदनों में से इस समिति के पादन अध्यक्ष को चुनते हैं, ठीक है। सदस्यों का निर्वाचन ऐसे होता है यहाँ पर। कार्य क्या है? देखिए, कार्य मंत्रालय समिति का कार्य है विधेयकों तथा विषयों के लिए सदन की कार्रवाई में समय निर्धारित करना। अब बात करेंगे नियम समिति की। नियम समिति लोक लेखा समिति में पंद्रह और राज्यसभा की समिति में यहाँ पर सोलह सदस्य होते हैं, ठीक है।
सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता है? लोकसभा अध्यक्ष पादिन अध्यक्ष होता है यहाँ पर, ठीक है। लोकसभा का जो अध्यक्ष है वो पादिन अध्यक्ष होता है। कार्य क्या है इसका? नियम समिति का संसदीय कार्यवाही व नामित लोकसभा अध्यक्ष की प्रक्रिया पर विचार करना इसका कार्य है। अगला देखते हैं। अगली है गैर संसद सदस्यों से निर्मित विधेयक तथा संकल्प समिति। पंद्रह सदस्यों से बनी हुई ये समिति है। निर्वाचन कैसे होता है? उपाध्यक्ष पादिन अध्यक्ष होता है इसका, ठीक है। लोकसभा का उपाध्यक्ष पादिन अध्यक्ष होता है इसका। अब देखिए कार्य क्या है? संसदों सॉरी सदस्यों द्वारा प्रस्तुत संविधान संशोधन विधेयक की जांच करना तथा गैर सरकारी विधेयकों का वर्गीकरण एवं समय का निर्धारण करना इसका काम है। आगे बात करेंगे जांच समितियों की, ठीक है। दो जांच समिति आ रही है यहाँ पर। जांच समिति पहली है याचिका समिति। दस लोकसभा से तथा दस राज्यसभा से सदस्य होते हैं यहाँ पर, यानी कि कुल पच्चीस। निर्वाचन कैसे होता है? लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामित किया जाता है इसका अध्यक्ष। कार्य क्या है? ये रहा कार्य, देखिए। सभी याचिकाओं का परीक्षण करना जो लोकसभा में प्रस्तावित होने के बाद उसे सौंपी जाती हैं तथा याचिकाओं में की गई प्रमुख शिकायतों के संबंध में अपना प्रतिवेदन देना, ठीक है। अगली है विशेष अधिकार समिति। सदस्य हैं लोकसभा से पंद्रह तथा राज्यसभा से दस, यानी कि पच्चीस। निर्वाचन कैसे होता है इसका? लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नियुक्त किया जाता है इसका अध्यक्ष, ठीक है। कार्य देखिए, ये रहा कार्य। संसद के किसी सदस्य या या अध्यक्ष द्वारा विशेष अधिकार उल्लंघन से संबंधित मामलों की ये जांच करता है। इसके बाद आता है संवीक्षणा समिति। तो पहली है सरकारी आश्वासनों से संबंधित समिति, इसमें लोकसभा के पंद्रह सदस्य होते हैं। निर्वाचन कैसे होता है? इनकी नियुक्ति एक वर्ष के लिए होती है। कार्य ये रहा आपका। सरकार या मंत्रियों द्वारा दिए जाने वाले आश्वासन पूरे किए गए अथवा नहीं, इस बात की जांच कर प्रतिवेदन प्रस्तुत करना इसका कार्य है। अगली है अधीनस्थ विधान संबंधी समिति। लोकसभा के पंद्रह सदस्य होते हैं इसके अंदर। निर्वाचन कैसे होता है? इसका कार्यकाल एक वर्ष का होता है और कार्य क्या है? ये रहा कार्य। संविधान द्वारा प्रदत्त विनियमों तथा नियम उपनियमों एवं प्रदत्त शक्तियों का प्राधिकारियों द्वारा उचित प्रयोग की जांच करना इसका काम है। नेक्स्ट है कानून समिति। लोकसभा के पंद्रह सदस्य होते हैं इसके अंदर। लोकसभा अध्यक्ष इसका पादिन अध्यक्ष होता है, ये इसका निर्वाचन है। कार्य क्या है? सरकार द्वारा बनाए जा रहे नियम व अधिनियमों की जांच करता है ये समिति। इसके बाद आता है दोस्तों सेवा समितियां। तो सेवा समिति में है सामान्य प्रायोजन समिति, ठीक है। लोकसभा के बीस सदस्य होते हैं इसके अंदर। निर्वाचन कैसे होता है? लोकसभा अध्यक्ष पादिन अध्यक्ष होता है इस समिति का। और कार्य क्या है? तो लास्ट में ये रहा कार्य। सदन की कार्यप्रणाली के संगठन तथा सुधार से संबंधित विषयों पर परामर्श देना इसका कार्य है।
देखिए अब बात करेंगे भारत में राज व्यवस्था में प्रथम, ठीक है, भारत में राज व्यवस्था में प्रथम। इसको मैं जूम कर लेता हूं जिससे आपको क्लियर दिखाई दे। देखिए प्रथम राष्ट्रपति तो सबको पता है, प्रथम राष्ट्रपति थे अपने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? तो प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। प्रथम सिख राष्ट्रपति कौन बने? तो प्रथम सिख राष्ट्रपति बने ज्ञानी जैल सिंह। प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे अपने भारत के? तो ये थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। प्रथम प्रधानमंत्री की बात करें तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन थे? तो प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे गुलजारीलाल नंदा। प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन बने? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री बने। प्रथम मुख्य न्यायाधीश का नाम क्या था? सही आंसर है हीरालाल जे कानिया। प्रथम स्पीकर लोकसभा के, तो इनका नाम है गणेश वासुदेव मावलंकर। प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन नाम है इनका, ठीक है। सारे ही क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में यहां से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। अगला है प्रथम महिला मुख्य चुनाव आयुक्त कार्यवाहक, इनका नाम था बी एस रमा देवी। प्रथम महिला लोकसभा सचिव, तो प्रथम महिला लोकसभा सचिव थी स्नेहलता श्रीवास्तव, 30 नवंबर 2017, डेट भी दी यहाँ पर, ठीक है। प्रथम कमांडर इन चीफ 1 जनवरी 1948 से 14 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, इनका नाम था जनरल सर राय बुचर। प्रथम नेता विपक्ष में, तो नाम याद रखिएगा, प्रथम नेता विपक्ष में कौन थे? राम सुभग सिंह। प्रथम महिला आईएएस कौन बनी? तो प्रथम महिला आईएएस बनी अन्ना जॉर्ज। प्रथम महिला आईपीएस कौन बनी? तो ये बनी थी किरण बेदी। कौन बनी दोस्तों? किरण बेदी, प्रथम आईपीएस। प्रथम महिला वकील यानी कि अधिवक्ता, तो इनका नाम था कार्नेलिया सोराबजी। प्रथम महिला जिला जज, प्रथम महिला जिला जज का नाम है अन्ना चांडी। प्रथम महिला उच्च न्यायालय जज, इनका नाम भी क्या है? अन्ना चांडी ही थी ये भी। सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश, तो सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश का नाम है फातिमा बीवी। किस राज्य में प्रथम गैर कांग्रेसी सरकार बनी? तो ये बनी केरल में 1956 में। आठवीं अनुसूची में उल्लेखित प्रथम भाषा कौन सी है? तो आठवीं अनुसूची में उल्लेखित प्रथम भाषा है असमिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा ये। मान्यता प्राप्त विरोधी दल के नेता कौन थे? तो बाई वी चौहान, ये कांग्रेस से संबंधित थे, ये मान्यता प्राप्त विरोधी दल के नेता थे। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? तो ये बनी आपकी इंदिरा गांधी, 24 जनवरी 1966 को। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति का नाम याद रखिएगा श्रीमती प्रतिभा देवी, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, 25 जुलाई 2007 को बनी। प्रथम थल सेना अध्यक्ष जनरल महाराज राजेंद्र, राजेंद्र जी, ठीक है, नाम याद रखिएगा इनका। प्रथम वायुसेना अध्यक्ष, तो प्रथम वायुसेना अध्यक्ष थे air marshal sir Thomas हम एमस्ट।
प्रथम महिला मंत्री राजकुमारी अमृता कौर स्वास्थ्य मंत्री बनी है, ठीक है। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री श्री षणमुखम शेट्टी स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री बने। प्रथम भारत रत्न प्राप्तकर्ता का नाम क्या है? तो इनका नाम है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन उन्नीस सौ चौवन में। प्रथम महिला राज्यपाल, तो प्रथम महिला राज्यपाल बनी सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की। प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? तो सुचेता कृपलानी बनी थी उत्तर प्रदेश में उन्नीस में। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे केसी नियोगी। कौन थे? केसी नियोगी। देखिए दोस्तों, हम ये सब कुछ पढ़ चुके हैं संविधान में, इसलिए मैं आपको केवल एक बार पढ़ा रहा हूं, ठीक है। प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष, इंपॉर्टेंट नाम है अनंत शयनम अयंगर। संविधान प्रवर्तन के बाद बना प्रथम राज्य कौन सा था? तो ये था आंध्र प्रदेश। भारत का प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ? तो भारत का प्रथम संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ इक्यावन में। पद पर रहते हुए दिव्यांगत होने वाले पहले राष्ट्रपति, यानी कि जिनकी मृत्यु हो गई, तो उनका नाम था जाकिर हुसैन। भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? तो उनका नाम याद रखिएगा मीरा कुमार, भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष थी। प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? तो वजाहत हबीबुल्ला प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त थे। प्रथम नीति आयोग के अध्यक्ष कौन रहे? तो प्रथम नीति आयोग के अध्यक्ष हैं श्री नरेंद्र मोदी जी। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट स्लाइड आई यहाँ पर, विभिन्न पदों के हेतु मानक निर्धारण। पहले बात करेंगे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की। कार्यकाल होता है इनका छह वर्ष, अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष है। और नियुक्ति कौन करता है, किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है। किसके द्वारा संबंधित अनुच्छेद, यानी कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो यहाँ पर लिखा है पदाच्युत किसके द्वारा संबंधित अनुच्छेद, यानी कि ये अपना त्यागपत्र किसको सौंपते हैं? तो राष्ट्रपति को, ठीक है, अनुच्छेद 148 के अंतर्गत, ठीक है, पद पे लगाया जाता है इनको। देखिए अगला है मुख्य चुनाव आयुक्त, कार्यकाल छह वर्ष, अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष और नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। फिर है चुनाव आयुक्त, कार्यकाल छह वर्ष, अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष, नियुक्ति किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य की बात करें, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य कार्यकाल छह वर्ष, अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष और नियुक्ति किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। संयुक्त लोक सेवा आयोग का सदस्य कार्यकाल छह वर्ष, अधिकतम आयु बासठ वर्ष और नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा। अगला है राज्य लोक सेवा आयोग का सदस्य, कार्यकाल छह वर्ष, अधिकतम आयु बासठ वर्ष और नियुक्ति करता है राज्यपाल। बस आपको यही याद रखना है, ये वाला छठवां राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य, ठीक है, इसकी नियुक्ति राज्यपाल कर रहा है। बाकी सभी देखिए जितने भी हैं सबकी नियुक्ति राष्ट्रपति कर रहा है। उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष और नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अधिकतम आयु बासठ वर्ष और नियुक्ति करता है राष्ट्रपति, ठीक है दोस्तों।
देखिए अगली स्लाइड में कुछ राष्ट्रीय आयोग व केंद्रीय निकाय दिए गए हैं और इनका संबंध किस मंत्रालय से ये बताया गया है, ठीक है। एक एक करके देखेंगे हम। पहला है केंद्रीय सूचना आयोग, इसका संबंध है कार्मिक कार्मिक मंत्रालय से। फिर है वित्त आयोग, वित्त आयोग का संबंध है वित्त मंत्रालय से। इसके बाद आता है तीसरा संघ लोक सेवा आयोग, इसका संबंध है कार्मिक कार्मिक मंत्रालय से। फिर है अंतर्राज्यीय परिषद, इसका संबंध है गृह मंत्रालय से, ठीक है। कर्मचारी चयन आयोग का संबंध किससे है? तो कर्मचारी कर्मचारी चयन आयोग का संबंध है कार्मिक मंत्रालय से। छठा आता है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, इसका संबंध है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय से। सातवां है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, इसका संबंध है जनजातीय मामलों के मंत्रालय से। आठवां है केंद्रीय सतर्कता आयोग, ये संबंध रखता है कार्मिक का सॉरी कार्मिक मंत्रालय से। क्षेत्रीय परिषद, क्षेत्रीय परिषद संबंध रखती है गृह मंत्रालय से। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई की बात कर रहा है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, ये संबंधित है कार्मिक मंत्रालय से। राष्ट्रीय अनुसंधान एजेंसी एनआरए, ये संबंध रखती है गृह मंत्रालय से, ठीक है। बारहवां है भाषीय अल्पसंख्यकों के आयुक्त, ये संबंध रखते हैं दोस्तों अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय से। इसके बाद है बाल अधिकार, बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग, इसका संबंध है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय से। फिर है पिछड़े वर्ग के लिए राष्ट्रीय आयोग, पिछड़े वर्ग के लिए राष्ट्रीय आयोग ये संबंध रखता है सामाजिक एवं सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय से। इसके बाद आता है विकलांग व्यक्तियों के लिए केंद्रीय आयुक्त, ये संबंधित है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय से। नेक्स्ट है केंद्रीय समाज एवं कल्याण बोर्ड, केंद्रीय समाज एवं कल्याण बोर्ड संबंध रखता है, संबंधित है ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय से। उत्तर पूर्व परिषद, उत्तर पूर्व परिषद संबंधित है उत्तर पूर्व क्षेत्र विकास मंत्रालय से। केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण संबंधित है कार्मिक कार्मिक मंत्रालय से। अल्पसंख्यकों का राष्ट्रीय आयोग ये संबंध रखता है अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय से। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, राष्ट्रीय मानवाधिकार मानव अधिकार आयोग इंपॉर्टेंट है, ये गृह मंत्रालय से संबंध रखता है। राष्ट्रीय महिला आयोग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय महिला आयोग महिला एवं बाल विकास मंत्रालय से संबंधित है। इसके बाद है वस्तु एवं सेवा कर परिषद, ये संबंध रखती है वित्त मंत्रालय से। किससे? वित्त मंत्रालय से। नेक्स्ट है लोकपाल, याद रखिएगा लोकपाल संबंधित है कार्मिक मंत्रालय से। राष्ट्रीय अन्वेषण अभियान ये संबंधित है गृह मंत्रालय से। देखिए अब देखिए भारत के न्यायवादी, भारत के महान्यायाभिकर्ता, भारत का विधि आयोग, भारत का निर्वाचन आयोग और भारत का परिसीमन आयोग, ये सभी दोस्तों विधि एवं न्याय मंत्रालय से संबंध रखते हैं, ठीक है। सभी के सभी किससे? विधि एवं न्याय मंत्रालय से संबंधित हैं ये।
दोस्तों, आज का वीडियो यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।